Hello friends, today we are recording our lecture number 8, जिसमें हम बात करेंगे कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में। साहब, कॉर्पोरेट गवर्नेंस में जाने से पहले, चैप्टर में जाने से पहले कुछ चीजें बताना चाहता हूं, कुछ डिस्कशंस, कुछ डाउट्स स्टूडेंट्स के, पहले वो करते हैं। सबसे पहला डाउट, मेरा डाउट है भाई, ये तो पहला डाउट ये है कि टेस्ट नहीं देते हो तुम लोग, फटती है तुम्हारी, टेस्ट देने से फटती है। लेक्चर के व्यूज देख लेता हूँ, 1400 1500 एक हफ्ते में पहुंच जाता है व्यूज, बट टेस्ट भैया 80 लोग भी नहीं देते, 80 लोग भी टेस्ट नहीं देते भाई, है ना। टेस्ट नंबर 1 जो था वो दिया 170 180 इसके बीच में लोगों ने दिया, और टेस्ट 2 जो था वो दिया अप्रोक्सीमेटली 70 लोगों ने। पता नहीं क्यों फटती है भाई लोगों की, एक चीज तो समझ में आ गई, एग्जाम से फटती है, या तो तुम पढ़ाई नहीं कर रहे हो, या तो फटती है, या तो बहानेबाजी कर रहे हो, ठीक है। मजा आएगा अगले लेक्चर में। अगले लेक्चर में है सरप्राइज, अगले लेक्चर में है क्या सरप्राइज, है ना। जिसकी फटती है उसकी सही में फट जाएगी, है ना। फिर बोलना भैया ऐसा कैसे कर दिया सर, मजा आएगा। अगले लेक्चर के लिए मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, लेक्चर नंबर 9 के लिए, ठीक है। अब है तुम्हारा दूसरा चीज की जो समरी है पूरे इंडेक्स का, समरी है पूरे इंडेक्स का, वो एक साथ मिल जाएगा आखिरी लेक्चर में, है ना। जो लास्ट लेक्चर आएगा हमारा जून एंड में, है ना, उसमें तुमको पूरा एक समरी मिल जाएगा, पूरे बुक का एक समरी मिल जाएगा, पूरे इंडेक्स का। तो बुक को 3 या 4 पार्ट में बांटूंगा, 4 बुक ले जाना है, एक आईसीआई का, एक इंडेक्स का, एक तुम्हारे पास क्वेश्चंस का, और एक बाकी मटेरियल्स जो मैंने डाले हैं डिस्क्रिप्शन में अभी तक के, उसको कंसोलिडेट करके डाल दूंगा, ठीक है। तो ये 4 चीजें का तुमको मिल जाएगा। नंबर नेक्स्ट थिंग is कि RM को थोड़ा आप सीरियसली लेना चालू कर दो, क्योंकि जो भी टेस्ट 2 का परफॉर्मेंस अगर मैं देखता हूँ, टेस्ट 2 का जो भी परफॉर्मेंस देखता हूँ स्टूडेंट्स का, तो दिखता है कि भैया स्टूडेंट प्रिपेयर्ड ही नहीं है। अगर मैं डायरेक्ट क्वेश्चन दे दूं कि what does from where does the word risk arise from, तो राइज हो। अब ये सबको पता है, ये नहीं पूछेगा यार इंस्टीट्यूट, तुम समझ क्यों नहीं रहे हो। मैंने पेपर का लेवल बहुत हाई कर दिया टेस्ट 2 में, है ना, बहुत हाई, है ना। मतलब कि तुमने अगर सब्जेक्ट को समझा नहीं है तो पास नहीं कर सकते, तुमने अगर सब्जेक्ट को समझा नहीं है तो तुम पास नहीं कर सकते। And this is the level which is expected in exam, and I am praying to ICAI कि भैया ऐसा लेवल ही निकालो, क्योंकि इतना आसान लेवल भैया ca final के लिए एक्सपेक्टेड ही नहीं है, है ना। तो तुम पढ़ाई करना चालू कर दो, RM को थोड़ा सीरियसली लेना चालू कर दो, ठीक है। और एक और चीज भैया, एग्जाम का डिस्कशन, सर एग्जाम कब होगा, एग्जाम पोस्टपोन होंगे नहीं होंगे, भैया होंगे नहीं होंगे, देना तो है ना, कभी ना कभी तो दोगे ना, तो पढ़ाई कर लो ना, बस सीधी सा बात है यार, कभी ना कभी तो देना है, अभी नहीं तो बाद में, भाई तो पढ़ना तो पड़ेगा ना, अभी नहीं तो बाद में ही, बस वही है, पढ़ाई कर लो और क्या, ठीक है। अब आते हैं लेक्चर पे। उसके पहले एक और डाउट है स्टूडेंट्स का, टेस्ट के रिगार्डिंग है, छोटा सा डाउट है, पहले वो बता देता हूँ कि क्या है। एक सेकंड, हाँ, हाँ कहाँ गया, हाँ ये वाला। अब क्या हो रहा है कि जहां पे एक एमसीक्यू का जो टेस्ट है उसमें है ना, this is a genuine doubt और काफी लोगों को हेल्प आउट भी हो जाएगा, इसलिए मैं लेक्चर में कवर कर रहा हूँ। तो इसमें बच्चे लोग बोल रहे हैं कि भैया जहां पे आप लिखते हो sir questions can have multiple correct answer, sir ऐसे क्वेश्चन तो एग्जाम में आते ही नहीं है, this is the question आप मन मर्जी से डालते हो, ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते जहां पे मल्टीपल आंसर सिलेक्ट करने रहे। मैं बोला भैया सिंपल सी बात है, जहां पे मल्टीपल आंसर सिलेक्ट करने रहे, फॉर एग्जाम्पल आईसीआई कैसे देता है, आईसीआई इसको है ना ऊपर डाल देगा है ना, और बोलेगा which of the following is correct, तो बोलेगा 1 is correct, या बोलेगा 1 and 2 are correct, है ना, या all of the above is correct, है ना, उस टाइप से इसको फ्रेम करेगा यार। इसीलिए ये शो करता है कि तुम्हारा अंडरस्टैंडिंग कितना है सब्जेक्ट पे। इस टाइप के क्वेश्चंस जो है ना, जहां पे तुमको मल्टीपल ऑप्शन सिलेक्ट करने पड़ते हैं आंसर में, ये तुम्हारा बताता है कि लेवल ऑफ प्रिपरेशन कितना है, लेवल ऑफ प्रिपरेशन कितना है, और ये सबसे हार्ड और रिस्की लेवल के क्वेश्चंस होते हैं, है ना। तो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम्स में आते हैं। प्लीज ये थोड़ा रूमर्स मत फैलाओ कि इस टाइप के क्वेश्चन नहीं आएंगे यार, तुम सर ऐसे ही टफ पेपर सेट करो। नहीं यार, इस टाइप के पेपर आते हैं और आने भी चाहिए और आएंगे एग्जाम में, ठीक है। चलो अब जाते हैं हम हमारे फेवरेट चैप्टर पे, जो है corporate governance. Sir corporate governance chapter number 7 बात करता है corporate governance की। कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब क्या भाई, पहले ये बता दो साहब, कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब का क्या होता है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस मेरा क्या होता है, उसका मतलब बता दो सबसे पहले मुझे भाई। कॉर्पोरेट गवर्नेंस की अगर जब भी मैं बात करता हूं तो तुमको क्या लगता है? कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब ही कोई ऐसी सिद्धांत पॉलिसीज कंपनी की, क्या बोल रहा हूं, कोई ऐसे सिद्धांत पॉलिसीज कंपनी की, सेट ऑफ प्रोसीजर्स कंपनी की जो बन जाए ताकि शेयर होल्डर्स को भी डर ना रहे, इन्वेस्टर्स को डर ना रहे, जो भी कंपनी में है कंपनी का एनवायरनमेंट सिक्योर रहे, सेफ रहे, सही रहे, इसलिए हमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस जरूरी है। ये तुमने आईपीसीसी में भी पढ़ा है और फाइनल में भी पढ़ा है, लॉ में थोड़ा बहुत, और अभी अपने को risk management में भी आ रहा है। तो चैप्टर का नाम है risk associated with corporate governance. आप मतलब ही ये बोलना चाह रहा है कि अगर तुम्हारी कंपनी में कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है, अगर तुम ये चीज नहीं रख पा रहे हो, तो तुम्हारी कंपनी को क्या क्या risk फेस करना पड़ेगा, क्या risk होगा कंपनी में जब अगर कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है। तो उस चीज के बारे में हम यहाँ पे डील करने वाले हैं कि कंपनी में अगर कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है तो मेरी कंपनी को साहब क्या क्या risk फेस करना पड़ेगा, मुझे ये बता दो। अब उसके पहले मेरे को ये चीज तो बताओ कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस लाना है तो कौन कौन सी चीजें मेरी कंपनी में मुझे रखना पड़ेगा, करेक्ट ना? मैं वही बोल रहा हूं कि अगर मेरी कंपनी में मैं चाहता हूं कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस रहे तो मुझे सबसे पहले सर ये बताओ ना कौन कौन सी चीजें मैं कंपनी में रखूंगा तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस है। अगर ये चीजें इस तरीके से फॉलो नहीं हो रही है, if this things are not following in that manner, then I can say that the company does not have a corporate governance in place, correct?
तो अब देखो क्या बोलता है, corporate governance is a collective mechanism. I hi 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 hi, collective mechanism किस चीज का? प्रोसेस एंड, है ना, process and relations by which a corporates are controlled and operated. Sir एक प्रोसेस है, एक तरीका है, इस चीज से ऐसा ही होना चाहिए। सर एग्जांपल मैं बोलता हूं, हर एक शेयर होल्डर को इक्वल ट्रीटमेंट दो, ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस का पार्ट है। अगर ये फॉलो नहीं हुआ, कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है कंपनी में, गवर्नेंस risk है साहब, गवर्नेंस risk है साहब, ठीक है। तो ये बोल रहा है कि पहले कंपनी को कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में बताओ। सर ये रियल लाइफ में काम आता है कि? हाँ भाई, इस चैप्टर में मैं तुमको बताऊंगा real life case study, real life case study Just Dial का मैं बताऊंगा कि सर कैसे उन लोगों को बताना पड़ता है कि हमारी कंपनी में कॉर्पोरेट गवर्नेंस फॉलो हो रहा है, risk management कमेटी बनाते हैं, risk management के डिस्क्लोजर्स बनाते हैं, ये कंपनी के risk है, उसके हमारे क्या क्या हम उसके कैसे उससे हम मिटिगेट किए हैं, ये सब चीजें तुमको बताऊंगा। मस्त है भाई, मजा आ जाएगा, है ना। एक चीज। दूसरी चीज, ये चैप्टर में ना थोड़ा ज्ञानबाजी है। ज्ञानबाजी मतलब भैया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स है तो उसका क्या कार्यक्रम है, भैया risk कमेटी है तो उसका क्या कार्यक्रम है, भैया ऑडिट कमेटी है तो उसका क्या कार्यक्रम है, सीआरओ है उसका क्या कार्यक्रम है, ये सब चीजों के बारे में बोला गया ज्यादातर, ठीक है। अब ये लाइन टू लाइन पढ़ाने जैसी चीज नहीं है। अब एग्जाम में आएगा which of the following is not a function of audit committee, जाना भैया ऑडिट कमेटी पेज नंबर तुम खोल लेना कौन सा 7.2, उधर जाके देख लेना कि भैया ये इसमें ऑडिट कमेटी का कार्य ये नहीं है, उसमें टिक करके आ जाना, ठीक है। तो वो मैं डीप में नहीं जाऊंगा, ठीक है। और इस चैप्टर में जहां जहां ज्ञानबाजी रहेगा मैं उड़ा दूंगा, है ना, वो बोलूंगा भैया तुम खुद से पढ़ लो, ठीक है। अब सबसे पहले हम आते हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस का एक मैंने बढ़िया सा एक चार्ट बनाया है, पहले उससे हम स्टार्ट करेंगे और मजा आएगा। ऊपर आ जाते हैं। हाँ, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कुछ पांच ऐसे सिद्धांत, एक सेकंड ना, हाँ, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के कुछ पांच ऐसे प्रिंसिपल्स हैं, कुछ पांच ऐसे सिद्धांत हैं जिसके बेसिस पे मैं बोलूंगा कि भैया ये है तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस तुम्हारी कंपनी का स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। तो क्या बोलता है, सबसे पहला यार कॉर्पोरेट गवर्नेंस लाना है तो ये पांच सिद्धांत ला लो साहब, कॉर्पोरेट गवर्नेंस आ जाएगा। सबसे पहला, build a strong qualified board of directors and evaluate the performance, है ना। एक स्ट्रॉन्ग टीम हो, qualified board of directors member हो, और परफॉर्मेंस तुम कंटिन्यूअसली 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 तुम इवेल्युएट कर रहे हो और देख रहा हूं कि मेरी कंपनी कहां स्टैंड हो रही है, correct sir. Example Infosys में जब विशाल सिक्का छोड़ के गए थे तो बोले थे विसल ब्लोअर्स पॉलिसीज, और उन्होंने बोला था कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस कंपनी का स्ट्रांग नहीं है। तो हमने देखा था कि कंपनी का शेयर प्राइस कितना डाउन हो चुका था। क्यों? क्योंकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस भैया तुम सिद्धांत फॉलो नहीं कर रहे हो, तुम कंपनी की पॉलिसीज फॉलो नहीं कर रहे हो, तुम प्रिंसिपल्स फॉलो नहीं कर रहे हो, तुम हमारी इज्जत नहीं कर रहे हो ना शेयर होल्डर की, शेयर होल्डर मार्केट प्राइस गिरा देंगे।
हर एक चीज को इंपैक्ट करता है कॉर्पोरेट गवर्नेंस। इसलिए जरूरी है कि ताकि जो तुम एज अ रिस्क मैनेजर, तुम जो रिस्क मैनेजर बनोगे ना भैया, तो तुमको पता हो ना कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस मेरी कंपनी के लिए कितना ज्यादा जरूरी है, है ना, कॉर्पोरेट गवर्नेंस मेरी कंपनी के लिए कितना ज्यादा जरूरी है। दूसरा बोलता है कि रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज तुम डिफाइन करके रखो, किसको क्या कार्य करना है, किसको क्या कर्म करना है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का क्या कार्य है, सीआरओ का क्या काम है, risk कमेटी का क्या काम है, सबका तुम रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिफाइन करके रखो। This is a good part of a corporate governance. Number three बोलता है एम्फसाइज, है ना, इंटीग्रिटी एंड एथिकल डीलिंग। ईमानदारी से काम करो, इंटीग्रिटी होना चाहिए, है ना। आगे बोलता है evaluate performance and make principal, है ना, कंपनसेशन डिसीजंस, है ना, कंपनसेशन, हाँ ठीक है, है ना। इवेलुएट the performance, sir तुम देखो परफॉर्मेंस कैसा है, किस तरीके से काम हो रहा है, तुमने कोई प्रोसेस देखा है ना, कोई गलत तो नहीं हो रहा है, कोई इनसाइडर ट्रेडिंग तो नहीं हो रही है, कोई गड़बड़ तो नहीं हो रही है, वो सब तुम देखो। आगे क्या बोलता है, engage in effective risk management. आय हाय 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 सर, ये तो हमारी बात बोल दिया। हाँ, इफेक्टिव risk management होने से काफी फायदा होगा, मतलब ही कॉर्पोरेट गवर्नेंस तुम्हारा सही चलेगा, सही ढंग से चलेगा, ठीक है। तो ये पांच सिद्धांत है जहां पे बोलता है कि कॉर्पोरेट गवर्नेंस चल रहा है। अब आ जाते हैं चैप्टर पे, क्या बोलता है बुक में। देखो सबसे इंपॉर्टेंट लाइन, पहला जो पैराग्राफ है मजेदार बोला है, मस्त मस्त बोला है, मजा आ गया। देखो ध्यान से पढ़ते, गवर्नेंस risk मींस, है ना, governance risk means significant deficiencies that can impact the reputation, existence and continuity in the organization. Correct. अगर गवर्नेंस risk है, मतलब जहां पे कॉर्पोरेट गवर्नेंस फॉलो नहीं हो रहा है वहां ये सब दिक्कत आ जाएगी। रेपुटेशन दिक्कत आ सकता है, एग्जिस्टेंस दिक्कत आ सकता है, कंटिन्यूटी दिक्कत आ सकता है, इस पे एमसीक्यू बन सकता है। Which of the following is not a part of governance risk, which of the following does not arise on account of a corporate governance risk, which of the following arise on account of a governance risk, इस टाइप के एमसीक्यू बन सकते हैं, है ना। आगे क्या बोलता है, this arise on account of a failure of a board to direct and control, है ना, direct and control the organization or inappropriate practices adopted by board or collusion of management to override significant internal control mechanism, causing what? Financial loss or inability of a board to identify principal risk factors that can impact the business. सब तुम internal control को भी override करके तुम ऊपर जा रहे हो, है ना, internal control को भी तुम override करके ऊपर जा रहे हो, मतलब ही तुम कुछ गड़बड़ कर रहे हो साहब, है ना, मतलब ही तुम कुछ गड़बड़ कर रहे हो। वही बोलना चाह रहा है कि तुम ओवरराइड कर रहे हो इंटरनल कंट्रोल को, वो सब ना करो, है ना, वो सब ना करो, अच्छे से फॉलो करो। अब इधर कुछ दिए गए हैं कि क्यों तुम्हारा गवर्नेंस risk आता है। Sir what are the reasons for governance risk? Sir simple सा है, तुम हर एक शेयर होल्डर को इक्विटेबल ट्रीटमेंट नहीं दे रहे हो, absence of effective corporate governance framework है ना, कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं है, इस वजह से तुम्हारा गवर्नेंस risk आ रहा है।
है ना। आगे क्या बोलता है, the rights of the shareholders, है ना, right of the shareholders and key owners functions are not defined and communicated, है ना। तो ये सब वजह से तुम्हारे गवर्नेंस risk आ जाता है, है ना। तो ये एक बार पढ़ लेते हैं। देखो और क्या बोलता है, the roles of the stakeholders in a corporate governance defined नहीं है, रोल्स डिफाइंड नहीं है, उस वजह से हो सकता है। डिस्क्लोजर एंड ट्रांसपेरेंसी नॉर्म बरोबर नहीं है, बताया नहीं कि भैया कैसे करना है, क्या करना है, वो नहीं बताया। फिर क्या बोलता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी, है ना, रिस्पॉन्सिबिलिटी डिफाइंड नहीं है, मैंने उधर 5 पॉइंट में कवर कर लिया, अब उसको थोड़ा एलेबोरेट करके ज्ञानबाजी करके करेगा। आगे देखो क्या बोलता है, the board has not defined the risk, है ना, बोर्ड ने risk को डिफाइन नहीं किया, risk कैपेसिटी कितना, ये बहुत सही से समझा आपने चैप्टर 2 चैप्टर 3 में, risk एपेटाइट क्या होता है, risk कैपेसिटी क्या होता है, है ना, risk रिस्पॉन्स स्ट्रेटजीज कैसे बनाई जाती है, वो सब अपन ने देख लिया है। आगे क्या बोलता है, risk not manage on enterprise. I hi hi sir, enterprise बोलते ना मजा आ जाता है सर, क्यों? Enterprise risk management sir chapter number है ना 8 का याद आ जाता है मुझे, है ना। एंटरप्राइज वाइड बेसिस एंड है ना not adjusted to the corporate strategy, है ना, ओवरऑल स्ट्रेटेजी से तुम्हारा गोल मैच नहीं हो रहा है जो तुम्हारा है। आगे क्या बोलता है, है ना, रिस्क मैनेजर्स, है ना, risk manager separated from the management and not regarded as an essential part of implementing the company strategy. बहुत बार ऐसा होता है साहब, रिस्क मैनेजर की इज्जत नहीं होती है, बोले तुम अलग, तुम अलग, कंपनी अलग, तुम अलग, कंपनी अलग। नहीं भैया, रिस्क मैनेजर को साथ में लेके चलना है, सबका साथ सबका विकास, इसलिए कहा जाता है रिस्क मैनेजर को साथ में रखो, है ना। आगे देखो क्या बोलता है, risk management and control functions be independent profit centre, है ना, एंड सीआरओ अलग, वही बोल रहा है risk management को इंडिपेंडेंट प्रॉफिट सेंटर, ये अपन ने एक और चैप्टर में देखा था, सेम टर्म्स में इसी लाइन में था कि risk management को इंडिपेंडेंट फंक्शन रखो, ठीक है। फिर क्या बोलता है, the board simply reviews and approve the management propose setting, है ना, बोर्ड ही अप्रूव कर रहा है। फिर आगे क्या बोलता है, insignificant board time spend on a business risk management, board साला टाइम स्पेंड ही नहीं कर रहा है risk management पे। आगे क्या बोलता है, board has incomplete understanding of risk faced by the company, board को पता ही नहीं है भैया कौन कौन से risk है, बोर्ड को पता ही नहीं है स्ट्रेटेजिक risk भी क्या होता है, अपॉर्चुनिटी risk भी क्या होता है, बोर्ड को कुछ ही नहीं पता भैया, फिर कैसे काम का बोर्ड, उस वजह से गवर्नेंस risk आ रहा है। आगे जैसे कि अब क्या बोलता है, है ना, board receives an information that is a short term information, अब वो सब मिल रहा है। आगे तो ये सब चीजें अब पढ़ने पड़ लेंगे, विसल ब्लोअर की वजह से, नेगेटिव मीडिया रिपोर्ट्स की वजह से, शेयर होल्डर एक्टिविज्म की वजह से, है ना, तो ये सब चीजों की वजह से हमारे क्या हो रहा है, गवर्नेंस risk आ रहा है, है ना। तो ये सब चीजों की वजह से गवर्नेंस risk आ रहा है। अब उसके बाद यहाँ पे बढ़िया सी चीज बोली गई है, क्या बोली गई है देखो, to evaluate and assess the governance risk, to evaluate and assess the governance risk, देखने के लिए और समझने के लिए जो भी गवर्नेंस risk है, it is highly recommended, है ना, it is highly recommended. क्यों, क्या रिकमेंड किया गया है कि तुम स्टडी करो किस चीज का, साउंड risk गवर्नेंस प्रैक्टिसेस को स्टडी करो, साउंड risk गवर्नेंस प्रैक्टिसेस को स्टडी करो जो दी गई है फिजिबिलिटी स्टैंडर्ड बोर्ड के द्वारा, ठीक है भैया, वो पढ़ लेंगे। अब उसमें ये लोग ने बोला है कि भैया क्या क्या जिम्मेदारी रहेगी तुम्हारी, किन किन लोगों की जिम्मेदारी बोली, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, risk कमेटी की, ऑडिट कमेटी की और सीआरओ, है ना, इन सब लोगों की जिम्मेदारी बोली गई। अब देखो सबसे पहले बोलता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की।
बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को क्या करना है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को क्या करना है, avoid a conflict of interest arising from, है ना, concentration of a power at a board, है ना, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो रहा है वो सब अवॉइड करो, ये सब में झमेले में मत पड़ो। आगे क्या बोलता है, है ना, ये सब पूरा ज्ञानबाजी है भाई, ये पूरा ज्ञानबाजी है, है ना, खुद से एक बार पढ़ोगे ना तो भी समझ में आ जाएगा, है ना। तो ऊपर ऊपर से मैं बता देता हूँ आगे जैसे क्या बोलता है, है ना, comprise members who collectively bring a balance of experience, है ना, कंप्राइज ऑफ मेंबर्स, अब कैसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स में कैसे लोग होने चाहिए उसके बारे में बोला गया है। फिर क्या बोलता है, comprise largely of independent directors, ये तुमने पढ़ा होगा लॉ में, है ना, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कौन कौन बन सकता है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का रिक्वायरमेंट क्या है, लीगल रिक्वायरमेंट क्या है, है ना, वो एक बार देख लेना। फिर आगे क्या बोलता है, है ना, regular establish a regular and transparent communication mechanism, है ना, ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेशन होना चाहिए to ensure a continuous and robust, है ना, robust dialogue and information sharing between the board and sub committees, है ना। तो ये क्या होना चाहिए, रोबस्ट कम्युनिकेशन होना चाहिए, ट्रांसपेरेंट कम्युनिकेशन होना चाहिए, वो सब चीजों के बारे में बोला है। Conduct a periodic review, periodic review होना चाहिए of the board and sub committees, है ना, ये सब चीजें होनी चाहिए। आगे क्या बोलता है, set a tone from a top and seek, है ना, and seek to effectively induce an appropriate risk cultures throughout the firm, है ना, risk कल्चर सही है कि नहीं फर्म में वो देखो, है ना, पूरा ज्ञानबाजी है साहब, पूरा ज्ञानबाजी है, है ना। फिर क्या बोलता है, approve the risk appetite framework, है ना, risk एपेटाइट देखो कितना है, फिर उसके हिसाब से फ्रेमवर्क बनाओ, है ना। अब अपन आगे मस्त पढ़ेंगे, आगे आगे आ रहा है थोड़ा इंटरेस्टिंग, है ना। आगे क्या बोलता है, तो ये सब पढ़ लेना, है ना। तो ये किसके काम दिया गया है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का बोला गया है। नेक्स्ट दिया गया है तुम्हारा risk कमेटी के बारे में, है ना, risk कमेटी के बारे में और ऑडिट कमेटी के बारे में। तो इसका अल्टी पल्टी कर दिया है पॉइंट्स, है ना, अल्टी पल्टी कर दिया। जैसे अब दिखाता हूँ, is required to be a stand alone audit committee, है ना, डिस्टिंक्ट फ्रॉम ऑडिट कमेटी, है ना, sorry, it is required a stand alone committee, stand alone committee distinct from audit committee. अब देखो इधर क्या बोलता है, it requires a stand alone committee distinct from risk committee. आया है क्या कॉपी पेस्ट है भैया, अल्टी पल्टी, है ना, बस वही किया है। It includes, अब देखो क्या बोलता है, includes a member who are independent. अब इधर क्या दिया सी पॉइंट में, includes a member who is independent, copy paste, है ना, बस वही है। एक बार पढ़ लेना यार, ये इतना बच्चे टाइप नहीं पढ़ाऊंगा यार, अब ये क्या समझाने का तुमको, है ना। Same as a CRO, CRO का भी तुम पढ़ लेना, ठीक है। अब आते हैं अपना बढ़िया से दूसरे पार्ट में, OECD। अरे भैया OECD, OECD भी आ गया भैया। OECD क्या बोलता है, एक ना थोड़े OECD पे जाते हैं एंड में एकदम OECD, है ना। OECD क्या बोलता है, है ना, OECD हमें बोलता है, OECD है क्या, मैंने तुमको बताया था लेक्चर नंबर, मैंने फिर से बताता हूँ। OECD चाहता है कि सबका विकास हो, सबको साथ में लेके चले, ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में बात करता है। तो OECD ने बोला कि मैं बोलूंगा भैया अब corporate governance के बारे में, क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा अब corporate governance के बारे में। देखो क्या बोलता है, है ना, for better corporate governance the principles are intended to assist and improve the overall economic efficiency and bring more stability to the market, है ना। मैं चाहता हूं अच्छी स्टेबिलिटी है, अच्छा डेवलपमेंट आए मार्केट में, इसलिए OECD ने कुछ प्रिंसिपल्स लॉन्च किए, कुछ सिद्धांत बताए हैं। सर और कितने सिद्धांत बताए OECD ने? 6 सिद्धांत बताए। सबसे पहला बोलता है ensure the basis of effective corporate governance.
मतलब क्या? ये बोलता है कि जो भी तुम्हारा corporate governance बन रहा है, corporate governance बन रहा है, जब भी तुम डेवलप कर रहे हो कॉर्पोरेट गवर्नेंस को, तो तुम्हें कौन कौन सी चीजों का ध्यान में रखना है। वो बोलता है तुम ध्यान में रखो मार्केट मैक्रो फैक्टर्स का, मार्केट सिचुएशंस का, है ना, ये तीन चीजें। सबसे पहले बोलता है मैक्रो फैक्टर्स का, मार्केट सिचुएशंस का और लेजिस्लेशन रिक्वायरमेंट, है ना, जो भी लीगल रिक्वायरमेंट्स है उन सब चीजों का, तीन चीजों का तुम ध्यान में रखो जब भी तुम कॉर्पोरेट गवर्नेंस बना रहे हो, ठीक है। अब दूसरा बोलता है, दूसरी चीज का तुम ध्यान रखो, क्या बोलता है, the right and equitable treatment to the share holder as a key ownership. Yes, सभी शेयर होल्डर को साहब एक बरोबर का तुम राइट्स दो, सबको एक ट्रीटमेंट दो। बोले ये फॉरेन शेयर होल्डर है इसको राइट नहीं दो, नहीं, ऐसा नहीं कर सकते। ये कॉर्पोरेट गवर्नेंस के अगेंस्ट है भाई, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के अगेंस्ट है। कौन बोल रहा है? OECD बोल रहा है। कौन बोल रहा है? OECD बोल रहा है। इक्विटी है ना, इक्विटेबल ट्रीटमेंट टू ऑल। तीसरा बोलता है institutional investors, stock markets and other intermediaries function in a way that contributes to the corporate governance. Yes, है ना। अब देखो क्या बोलता है, अगर देखो तुम्हारी कंपनी में जब भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं रहेगा ना, तो तुम्हारा शेयर प्राइस गिर जाएगा, मार्केट क्रैश हो जाएगा, तुम्हारी कंपनी का ये प्राइस, ये जो भी है शेयर प्राइस है वो गंदा गिर जाएगा। Because क्यों? कॉर्पोरेट गवर्नेंस नहीं, है ना। उनको पता है साहब कंपनी में कुछ भी हो सकता है, कोई कैसे भी काम कर रहा है, कोई किसी का रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, है ना, रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज फिक्स नहीं है, मेकर चेकर ही नहीं है, इंटरनल कंट्रोल ही नहीं है, सब जगह गोची गोची है, ठीक है, वही बोल रहा है। आगे बोलता है the role of, है ना, the role of stakeholders in a corporate governance, है ना। रोल ऑफ स्टेक होल्डर्स के बारे में कुछ तो भी बताया है कि ये स्टेक होल्डर्स है, एक्टिव कॉर्पोरेशन, है ना, एक्टिव कॉर्पोरेशन है या उनके स्टेक होल्डर्स के क्या क्या रोल है उसके बारे में बताया है। फिर कुछ बोला है डिस्क्लोजर्स, क्या क्या हमें डिस्क्लोजर्स जरूरी है, वो सब चीजों के बारे में बताया कि रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर है, है ना, कौन कौन सा risk है, वो सब चीजों के बारे में बताया। अभी आएंगे बुक में तो उसमें बताता हूँ। और आखिरी बोलता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। तो ये छह प्रिंसिपल किसने बोला है? हमारे प्यारे से दोस्त OECD ने बोला है। अब देखो सर क्या बोला है, आ जाओ प्रिंसिपल पे आते हैं। सबसे पहला बोलता है, है ना, सबसे पहला बोलता है क्या, एंश्योरिंग, है ना, ensuring the basis for effective corporate governance framework. जैसे कि बोलता है the corporate governance framework should be developed keeping in the mind the macro factors, आय हाय हाय हाय, है ना, sorry, macro changes, market situation and, है ना, लेजिस्लेशन रिक्वायरमेंट्स। ये सब चीजों का ध्यान में रख के तुम्हें कॉर्पोरेट गवर्नेंस के प्रिंसिपल्स बनाओ। सर मैक्रो फैक्टर्स क्यों? क्योंकि मैक्रो फैक्टर्स पूरे ओवरऑल लेवल पे तुम देखो ना भाई कि ओवरऑल लेवल पे क्या इंपैक्ट हो सकता है, पूरी इकोनॉमी के लेवल पे क्या इंपैक्ट हो सकता है, है ना, वो सब देखो तुम। जैसे 2008 क्राइसिस आया, पूरी इकोनॉमी को इंपैक्ट किया ना, वैसे उस लेवल का तुम्हें सोचना पड़ेगा, वो कहना चाह रहा है।
आगे बोलता है rights and equitable to the treatment to the shareholders and key ownership, जिसमें बोलता है, मैंने तुमको बताया कि corporate governance framework should ensure the equitable treatment to all minority and foreign shareholder, सबको एक बरोबर का राइट दो। Also the shareholder should have an appropriate redressal mechanism. Redressal mechanism sir कहाँ जाओ बताओ, अगर किसी ने तंग किया, किसी ने हमारे राइट्स वॉलेट किए या किसी ने इनसाइडर ट्रेडिंग किया या कुछ किया, तो रिड्रेसल मैकेनिज्म होना चाहिए कि हमारा राइट वॉलेट हुआ है। आगे क्या बोलता है, इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर, स्टॉक मार्केट्स, है ना, एंड अदर इंटरमीडिएटरीज। तो देखो क्या बोलता है, for stock market to function in a way that contributes to a good corporate governance, है ना। अगर स्टॉक मार्केट अच्छे से काम करेगा अगर तुम्हारा कॉर्पोरेट गवर्नेंस कंपनी का स्ट्रॉन्ग है। आगे बोलता है the role of stakeholders in a corporate governance, stakeholder का क्या रोल है, देखो क्या बोलता है, encourage an active cooperation between corporates and stakeholders in creating a wealth, job and, है ना, and sustainability of a financially sound enterprise, है ना। तो वही बोलता है कि तुम्हें क्या करना है, देखो तुम्हें क्या करना है, the role of stakeholders in a corporate governance, stakeholder का रोल क्या है, encourage an active cooperation between corporates and stakeholders in creating a wealth, है ना, वेल्थ क्रिएट करो, जॉब क्रिएट करो, है ना, and sustainability of financial sound enterprise की बताओ कि तुम्हारी एंटरप्राइज स्ट्रांग है, तुम्हें जॉब क्रिएट करना है, तुम्हें पूरा ज्ञानबाजी है भाई, पूरा ज्ञानबाजी है चैप्टर में, बहुत ज्ञानबाजी मैं बता रहा हूँ ना, मतलब ये चैप्टर अभी तक का मेरे को सबसे ज्यादा बोर लगा है, बाकी सब चैप्टर मजेदार है, है ना, कहीं ना कहीं से रिलेशनशिप है। तो इसमें क्या है कि इसमें सिर्फ दो तीन चीजें ही बहुत इंटरेस्टिंग है, जो हम सेकंड नंबर पॉइंट में जाएंगे, वो 6 नंबर पॉइंट का है ये, और शुरू का बस, मतलब इसका मतलब ये नहीं है कि पढ़ना नहीं है, है ना, ठीक है। देखो अब क्या बोलता है डिस्क्लोजर्स। अब डिस्क्लोजर क्या क्या करना है, डिस्क्लोजर बोलता है कि financial and operating results of the company disclose करो, कंपनी ऑब्जेक्टिव्स, है ना, company objectives and non financial information वो डिस्क्लोज करो, है ना, मेजर शेयर होल्डर के बारे में डिस्क्लोज करो, रिइंबर्समेंट ऑफ the members, है ना, reimbursement of the members of a board and key executives उसके बारे में डिस्क्लोज करो, रिलेटेड पार्टी के बारे में डिस्क्लोज करो, जो भी तुम्हें risk दिख रहा है उसके बारे में डिस्क्लोज करो, है ना, issues regarding the employees and other stakeholders के बारे में डिस्क्लोज करो, है ना, ये सब चीजें के बारे में तुम पूरा डिस्क्लोज कर दो, है ना। आगे क्या बोलता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ बोर्ड। अब बोर्ड की क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बोर्ड की वही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि बोर्ड को देखना है बरोबर से काम हो रहा है कि नहीं, फॉर्मल ट्रांसपेरेंसी ऑफ इंफॉर्मेशन है या नहीं, है ना, हाई एथिकल स्टैंडर्ड्स है या नहीं, है ना, फिर क्या बोलता है गुड फेथ में काम हो रहा है कि नहीं, है ना, act in a good faith, best interest of the company में ही डिसीजन लिया जाए, हाई एथिकल स्टैंडर्ड्स है कि नहीं, review and guidance of corporate strategy, देखो कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी फॉलो हो रहा है कि नहीं, monitor the company's governance practices and make the required changes when required, है ना, कॉर्पोरेट गवर्नेंस फॉलो है कि नहीं, कुछ नहीं हो रहा है तो चेंजेस करो, है ना, ये सब चीजों के बारे में बोला गया है, ठीक है, ये पढ़ लोगे तो समझ में आ जाएगा। अरे कुछ नहीं है यार, बहुत सिंपल है, ठीक है। आगे अब आता है पॉइंट नंबर 5। पॉइंट नंबर 5 में भी पूरा ज्ञानबाजी है, ज्ञानबाजी है साहब, तो पॉइंट नंबर 5 खुद से पढ़ लेना भाई लोग, है ना। मैंने RR लिखा है, RR जहां जहां लिखा है ना तो वहां पढ़ लेना, ठीक है, RR जहां जहां लिखा है ना वो पढ़ लेना। अब मेरी नोट्स को अगर किसी ने ध्यान से समझा होगा ना साहब, है ना, मेरी नोट्स को अगर किसी ने अभी तक ध्यान से समझा होगा ना, तो जो भी मेरी नोट्स में अगर देखो, अगर लास्ट डे के हिसाब से मैं नोट्स बनाता हूँ, लास्ट डे के हिसाब से नोट्स बनाता हूँ, अगर तुम मेरे नोट्स को अभी पुराने नोट्स को भी देख लेना, I think first lecture का बस छोड़ सकते हो, है ना, उसके बाद के नोट्स के अगर मेरी कोई नोट्स में ग्रीन कलर में है, ग्रीन कलर में लिखा हुआ है, उसका मतलब है कि सर वो वेरी इंपॉर्टेंट है और वो हेडिंग है साहब, है ना। जैसे कि ये ग्रीन कलर में है, यहाँ पे हेडिंग है, इंपॉर्टेंट। दूसरा चीज, जो मेरी नोट्स में रेड कलर में अंडरलाइन किया हुआ रहता है, वो अगर तुम्हारे पास लास्ट टाइम जा रहे हो एग्जाम में एक घंटे के पहले risk management पूरा सट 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 रिवाइज करना है, तो रेड वाले जो अंडरलाइन है वो पढ़ के जाओ, ठीक है। और नंबर 3 जो येलो में अंडरलाइन है वो फोकस पॉइंट्स है। फोकस पॉइंट्स मतलब देख लो भाई, उसको देख लो, है ना। तो एग्जाम के पहले क्या ग्रीन वाले देखना है और रेड वाले देखना है, ग्रीन वाले देखना है और रेड वाले देखना है। और जो मैं साइड में लिखता हूँ ना बॉक्स बना के या टेक्स्ट में लिखा हुआ रहता है ना, है ना, टेक्स्ट में जो लिखा हुआ रहता है तो वो तुमको एक बार पढ़ना है, that is for the understanding purpose, that is for the understanding के लिए, है ना। तो जब भी तुम कोई भी नोट्स देख लो, कोई भी पुरानी भी नोट्स देख लोगे ना, तो अंडरस्टैंडिंग पर्पस से देखो। अब जैसे ये है तो ये क्या है, इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग के बारे में बताया, तो यहाँ पे इस पे लिखा हुआ है, है ना, ठीक है। तो उस हिसाब से मेरी नोट्स बनती है। अगर तुम देखोगे जो रेड में है लास्ट डे एग्जाम, RR लिखा है, RR का मतलब मैं बोलता हूँ रीड रीड, है ना, सिर्फ पढ़ लो पढ़ लो, है ना। जैसे मैंने इधर पॉइंट नंबर 5 में भी लिखा है RR, है ना, पॉइंट नंबर 5 में दिखा देता हूँ तुमको, उधर भी मैंने लिखा है RR। RR मतलब होता है रीड रीड, सब पढ़ लो पढ़ लो। एग्जाम के एक दिन पहले नहीं भी पढ़ा तो चलेगा, क्योंकि ज्ञानबाजी वाली चीज है RR, है ना। अब आते हैं, हाँ, और एक और चीज है मेरी नोट्स में लिखा हुआ जनरल पॉइंट्स, है ना। जनरल पॉइंट्स मतलब जो शुरू के चैप्टर्स में मैंने लिखे थे जनरल पॉइंट। जनरल पॉइंट मतलब सर मेरे को समझ में नहीं आ रहा आंसर कैसे स्टार्ट करूं, या मेरे को समझ में नहीं आ रहा है कि आंसर कैसे लिखना, तो वो जनरल पॉइंट से तुम आंसर स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है। अब आते हैं ऊपर, जो अब सबसे important part, RAS, RAF and risk limit. Sir बहुत सी चीजें ये RAF, RAS and risk limit, तीनों बहुत ही बढ़िया चीज है, जिसे हम कहते हैं risk management function. Risk management function, इसके लिए मैंने बहुत बढ़िया सा चार्ट बनाया है और जो समझ गया ना सर मजेदार है सर। यही सबसे चैप्टर का इंपॉर्टेंट पार्ट है, RAS, RAF and risk limits, ठीक है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या बोलता है RAF, risk appetite framework. साहब क्या बोलता है, risk एपेटाइट फ्रेमवर्क मतलब क्या सर? risk एपेटाइट तो मुझे पता है, बहुत बढ़िया से समझाया सर आपने। risk एपेटाइट फ्रेमवर्क मतलब क्या बोलता है कि साहब कौन risk लेगा, बताओ कौन risk लेगा? बिजनेस वाला risk लेगा, डिमांड वाला risk लेगा, सप्लाई वाला risk लेगा, हमारा बिजनेस यूनिट risk लेगा, है ना, कौन लेगा? डिपार्टमेंट में कौन risk लेगा सर मुझे बताओ। Risk appetite framework, RAF, risk appetite framework, कौन risk लेगा? तो आप पहले चीजें, तीन चीजें डिफाइन करनी पड़ती है जब भी मैं देखता हूं work to be establish in a risk governance framework, मुझे तीन चीजें एस्टैब्लिश करनी होती है। सबसे पहला मैं बोल रहा हूं क्या, risk एपेटाइट फ्रेमवर्क, कौन है ना, who will take the risk. अब मैंने बोला कि भैया बिजनेस वाला risk लेगा, बिजनेस डेवलपमेंट वाला risk लेगा, ठीक है भैया, बीडी वाला risk लेगा, जो बोल रहा है धंधा बढ़ाना है वो risk लेगा, ठीक है। अब दूसरा काम होता है कि मैं risk एपेटाइट स्टेटमेंट बनाऊं और risk लिमिट डिसाइड। अच्छा साहब, risk एपेटाइट स्टेटमेंट मतलब क्या? मैं बोलता हूं कि भैया कितना अमाउंट का risk, quantify the amount and that amount should be based on your risk limit. मतलब ही this amount should be based on risk limit. मेरे risk लिमिट के, मेरे risk दायरे पे, मेरा जो risk एपेटाइट है उसके बेसिस पे ही मैं risk एपेटाइट स्टेटमेंट बनाऊंगा, उसके बेसिस पे ही मैं क्वांटिफाई करूंगा। जब मेरा risk साहब 100 करोड़ लेने का है तो मैं 200 करोड़ का risk नहीं ले सकता। मैं ले सकता हूं, चाहूं तो ले सकता हूं, बट मैं लेना नहीं चाहता। मैं चाहता हूं कि जो मेरा risk है विद इन risk लिमिट रहे, with in my risk appetite रहे। और risk एपेटाइट स्टेटमेंट बोलता है कि क्वांटिफाई करो साहब। अब ये क्वांटिफिकेशन जो होगा ना, ये बेस्ड होगा linked to the firm's strategic capital and financial plan. इन तीन चीजों पे मेरा क्वांटिफिकेशन डिटरमाइन होगा, या तो स्ट्रेटेजिक, कैपिटल और फाइनेंशियल प्लान्स के बेसिस पे मुझे क्वांटिफाई करना पड़ेगा एक अमाउंट। अब ये क्वांटिफिकेशन दो पार्ट में होगा, या तो ये क्वांटिटेटिव होगा या क्वालिटेटिव होगा साहब, है ना। या तो क्वांटिफिकेशन क्वांटिटेटिव होगा या तो क्वालिटेटिव होगा। ये मैंने चैप्टर नंबर 2 में समझाया था क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव कैसे डिफाइन होता है और कैसे होता है, ठीक है, फिर से नहीं जाऊंगा। अब बोलता है risk लिमिट्स। risk लिमिट में बोलता है कि कितना तुम्हारा दम है, कितना लिमिट है साहब, है ना। Made to ensure that the framework is adhered, है ना, अदर टू, है ना, कि भैया मेरा इतना लिमिट है तो इतना का ही मैं risk लूंगा। अगर तुमने risk लिमिट को तोड़ा, अगर तुमने risk लिमिट को तोड़ा तो तुरंत होना चाहिए एस्केलेशन। तुरंत ऊपर वाले को बताओ कि भैया जी risk लिमिट से ज्यादा का risk लिया जा रहा है, गलत हो रहा है साहब। भैया जी risk लिमिट से ज्यादा का risk लिया जा रहा है, गलत हो रहा है साहब। तो वही बोलता है risk लिमिट। अब risk लिमिट कैसे डिसाइड करूं? risk लिमिट बेस्ड होगा तुम्हारा risk एपेटाइट पे, है ना। तुम्हारा कितना risk एपेटाइट है उसके बेसिस पे मैं डिसाइड करता हूं risk लिमिट। मैंने बोला था, है ना, risk एपेटाइट के बेसिस पे डिसाइड होगा risk लिमिट। अब मैं कितना risk लिमिट डिसाइड करूं, है ना, what are the basis of allocation of this, है ना, what are the basis of allocation of this। तो ये होता है, बोलते हैं कौन से प्रकार का risk है कंपनी को, कौन से कौन से प्रकार का risk है, what are the type of the risk the company is facing, sir उसके बेसिस पे तुम डिसाइड करो risk लिमिट। नंबर 2 बोलता है कि कौन से बिजनेस यूनिट पे है। सर फॉर एग्जाम्पल अगर तुम बात कर रहे हो कि आज की मैं ऑफलाइन करके ऑफलाइन धंधा करूंगा तो risk उसमें ज्यादा है, जबकि आज तुम अगर बात करते हो कि मैं कुछ ऑनलाइन करूंगा तो उसमें risk कम है साहब, क्योंकि उसका सक्सेस होने का प्रोबेबिलिटी वहीं बढ़ जाएगा, करेक्ट ना। आगे क्या बोलता है, बिजनेस लाइन और है ना प्रोडक्ट लेवल, है ना, बिजनेस कौन से बिजनेस पे तुम करना चाहते हो, कौन सा प्रोडक्ट लेवल पे है, उस पर डिसाइड होगा कि तुम्हारा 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 risk लिमिट कितना रहेगा, है ना। अब ये जो है एग्रीगेटेड एंड डिसएग्रीगेटेड, इसको अपन जब समझाऊंगा ना तब उधर पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चार्ट है, work to establish a risk governance framework. Risk governance framework लगा रहा हूं तो कौन कौन सा चीजों का ध्यान में रखना है, RAS, RAF and risk limit. Sir RAS क्या है, risk एपेटाइट बताओ, तुम बताओ कि कितने अमाउंट का तुम risk ले सकते हो, quantify the amount. Risk limit मतलब क्या, तुम्हारा लिमिट कितना है, तुम्हारा दायरा कितना है, based on what, risk appetite. और risk एपेटाइट फ्रेमवर्क मतलब क्या कि who will take the risk, कौन risk लेगा साहब मुझे ये बता दो। अब इसके बेसिस पे ये जो बनाया गया है ना बहुत ही सही बनाया गया है, उसके बेसिस पे हम डील करेंगे। आ जाओ पॉइंट नंबर 2। सबसे पहले देखो क्या बोलता है, इट। अब यहाँ पे जहां जहां इट लिखा हुआ है ना, जहां जहां इट लिखा हुआ है इसका मतलब ये बोलना चाहता है risk management framework. क्या बोलना चाहता है, risk management framework. देखो क्या बोलता है, risk management framework is an independent business line. अलग रखो साहब, मैंने पहले ही बोला था risk management को थोड़ी इज्जत दो, उसको अलग रखो, उस फंक्शन को ही अलग रखो। इसे इंडिपेंडेंट बिजनेस लाइन है ना, and report to CRO, CRO को रिपोर्ट होगा, है ना, चीफ risk ऑफिसर को रिपोर्ट होगा। आगे क्या बोलता है, risk management framework has an authority to influence decision that affects the firm risk exposure, correct. उसके पास इतनी ताकत है कि फर्म का जो risk लेने की क्षमता है, risk एक्सपोजर है, फर्म्स का जो risk लेने की क्षमता है उसको चेंज कर सकता है, इन्फ्लुएंस कर सकता है, उसका डिसीजन को चेंज कर सकता है साहब, ठीक है। अब मैं आ रहा हूं सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट पे। ये 3 पॉइंट बहुत सही तरीके से समझना है। सबसे पहले क्या बोलता है, it is responsible for establishing periodic review the enterprise risk governance framework which incorporate risk appetite framework, risk appetite statement and risk limit, ठीक है। RAS, RAF and what, risk limit, ठीक है। सबसे पहला क्या होता है, RAF risk appetite framework, मतलब कि कौन risk लेगा, incorporates RAS। जो risk लेगा वो बताएगा कि कितना risk लेना है, जो risk लेगा वो बताएगा कितना risk लेना है। That is forward looking as well as information on the type of the risk, बताएगा कौन से टाइप का risk है, that the firm is willing or not willing to undertake and under what circumstances, है ना। फर्म लेना चाहता है, नहीं लेना चाहता, मतलब क्या बोल रहा है, RAS है ना, सॉरी RAF बताएगा RAF के बारे में कि भैया फर्म को risk लेना है, लेना है तो कौन सा risk है पहले ये बताओ, क्या फर्म के risk एपेटाइट लेवल पे है, क्या फर्म के risk लिमिट में है, ये कौन बताएगा? RAF, जो risk ले रहा है। आगे क्या बोलता है, it contains an outline of roles and responsibilities of the parties and involved, the risk limit established to ensure that the framework is adhered to and escalation process where the breach occurs. Yes, मैंने बोला था अगर तुमने risk limit को तोड़ा, अगर तुमने risk लिमिट को तोड़ा तो हम एस्केलेशन कर देंगे, हम एस्केलेशन कर देंगे। आगे RAS क्या बोलता है? Quantify the amount. RAS is linked to the firm strategic, मैंने बोला था स्ट्रेटेजिक के बेसिस पे होगा, कैपिटल के बेसिस पे होगा, and financial plan and include both what quantitative and qualitative measures. मैंने बोला था दोनों के बेसिस पे है ना, दोनों बताएगा, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव। आगे that can be aggregated और डिसएग्रीगेटेड, है ना, एग्रीगेटेड और डिसएग्रीगेटेड मतलब क्या, जैसे कि such as the measures of a loss और नेगेटिव इवेंट, है ना, लॉस और negative event that the board and the senior management are willing to accept the normal and the stress scenario, है ना। मतलब कि एग्रीगेटेड और डिसएग्रीगेटेड मतलब बोलना चाह रहा है कि दोनों सिचुएशन में बताओ, अच्छा और बुरा, अच्छा और बुरा। सर नॉर्मल सिचुएशन में क्या होगा और स्ट्रेस सिचुएशन में क्या होगा, स्ट्रेस सिनेरियो है ना, जो अगर कोई अब नॉर्मल इवेंट हो गया तब क्या होगा, कोई स्ट्रेस आ गया, कोई स्ट्रेस इवेंट में सर कैसा होगा, दोनों सिचुएशन में तुम्हें बताना पड़ेगा। RAS को बोल रहा है। आगे क्या बोलता है, risk limit. Risk limits are linked to the firm's RAS. आय हाय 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 हाय, है ना, है ना, क्योंकि risk लिमिट डिसाइड होगा किसके बेसिस पे डिसाइड होगा, जो तुमने क्वांटिफाई किया है उसके बेसिस पे डिसाइड होगा, है ना। एंड अलोकेटेड, है ना, एंड अलोकेटेड सर कैसे risk लिमिट डिसाइड होगा, अलोकेट कैसे होगा, allocated by the risk type, है ना, risk टाइप क्या है, बिजनेस यूनिट क्या है, बिजनेस लाइन क्या है, प्रोडक्ट लेवल क्या है। और आगे क्या बोलता है, risk limit may use by the management to control the risk, है ना, control the risk profile and link to, है ना, compensation programs and assessment, है ना। तो वही बोल रहा है कि डिसाइड होगा किसके बेसिस पे, बिजनेस यूनिट के बेसिस पे, बिजनेस लाइन के बेसिस पे, प्रोडक्ट के बेसिस पे, और उन सब के बेसिस पे ये डिसाइड होगा क्या, risk लिमिट। आगे आगे बोलता है risk management framework, है ना। अब ये risk अभी तक कहीं आगे बढ़िया समझ में आया ना, बढ़िया समझ में आया होगा मेरे हिसाब से तो। आगे बढ़ते हैं, आगे बोलता है risk management framework, है ना, क्या बोलता है, risk management framework has access to relevant, है ना, affiliates and subsidiaries and concern and complete risk information on consolidated basis, है ना। अब इसको क्या बोल रहा है, फर्म का जो risk management framework है उसको सभी को देखना है, उसके अफिलिएट्स को देखना है, उसकी सब्सिडरीज को देखना है, और एक कंप्लीट risk इंफॉर्मेशन पे तुम बात करो, एक कंप्लीट risk इंफॉर्मेशन पे बात करो।
ठीक है, आगे क्या बोलता है, इट मतलब वही बोल रहा है risk management framework, है ना। Risk management framework provides a risk information to board, है ना, किसको प्रोवाइड करता है, board and senior management that it is accurate and reliable and periodically reviewed by the third party to ensure the completeness and integrity, correct, है ना। तुम देखो कि जो भी इंफॉर्मेशन है सही है कि नहीं, इंटरनल ऑडिट कंडक्ट करो, रिव्यू करवाओ इंटरनल ऑडिटर से और देखो कि भैया जी जो भी इंफॉर्मेशन है एक्यूरेट है कि नहीं, कंपनी का risk सही तरीके से है कि नहीं, है ना। risk इंफॉर्मेशन पे तुम ध्यान दो, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को सही इंफॉर्मेशन दो, एक्यूरेट दो, कंप्लीट इंफॉर्मेशन दो, और ये देखो कि पीरियोडिकली रिव्यू हो रहा है कि नहीं, चाहे वो रिव्यू थर्ड पार्टी के द्वारा हो, और ये जो भी हो रहा है उसका देखो कि वो रिव्यू कंप्लीट है, है ना, एंश्योर the completeness और इंटीग्रिटी है या नहीं। ठीक है, आगे क्या बोलता है, लास्ट पॉइंट बताने से पहले सबसे पहले क्या बोलता है, है ना, इंटरनल, है ना, ICAAP, ICAAP क्या है, है ना, internal capital adequacy assessment process. मतलब क्या बोलता है, is an internal review requirement that establishes a capital adequacy, है ना, जो एस्टैब्लिश करता है capital adequacy and capital management and planning at a bank with a specific focus on a core risk. Sir ये बैंकिंग के लिए बनाया गया है, इन शॉर्ट अगर मैं बोला जाऊं, ताकि हम स्पेसिफिक फोकस कर पाए जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो है, ये सब के लिए बैंकिंग के लिए बनाया गया। आप देखो क्या बोलता है, अब ये बोलता है कि risk management framework conducts a stress test भी कंडक्ट करना चाहिए उसे। स्ट्रेस टेस्ट मतलब सर स्ट्रेस सिचुएशन में किस तरीके से काम करेगा, एबनॉर्मल सिचुएशन में किस तरीके से काम करेगा, है ना। स्ट्रेस सिचुएशन में देखो, है ना, कंडक्ट करो stress test periodically and demand, है ना। देखो क्या बोलते हैं, कंडक्ट करो स्ट्रेस टेस्ट और देखो कि किस तरीके से काम होगा। ठीक है, वही बोला गया, एक बार पढ़ लोगे समझ में आ जाएगा। Where the stress tests are breached and unexpected losses are incurred, the purpose management action decision, है ना। तो वही बोला है कि अब जहां पे स्ट्रेस टेस्ट हुआ पता पड़ा तो बोर्ड डायरेक्टर्स को बताओ और risk कमेटी को बताओ। ठीक है, यहाँ तक हमारा सेकंड नंबर पॉइंट भी होता है खत्म। बहुत इंपॉर्टेंट था RAS, RAF and risk limits. ठीक है, अब ज्यादातर अब तुमको मिलेगा ज्ञानबाजी, है ना। तो अपना क्या क्या हो गया है, अपना ये पॉइंट नंबर 5 तुमको खुद से पढ़ने बोला है, ये हो गया है, है ना, फिर अपना ये हो गया है। अब आते हैं बस पॉइंट नंबर 3 पे आया है, independent assessment of risk governance framework. देखो सर, risk management framework जो भी है, risk management framework को मैं बोलता हूं बाप। क्या बोलता हूं मैं? बाप। risk management framework जो है वो बाप है। क्यों बोलता है? देखो क्या बोलता है, risk management framework जो है वो है बाप, क्योंकि it set the functions and organisation arrangements for designing, implementing, monitoring and reviewing and continuously improving the risk management capability.
risk management framework का कार्यक्रम यही है कि भैया तुम देखो, जाओ, समझो, डिजाइन करो, मॉनिटर करो, रिव्यू करो और कंटिन्यूअसली इंप्रूव करो भाई risk management की कैपेबिलिटी को। risk management की कैपेबिलिटी को तुम इंप्रूव करो। तो आप मेरे को इंप्रूव करना है, risk management की कैपेबिलिटी को इंप्रूव करना है, आरएमएफ को ला लिया, ठीक है। अब क्या बोलता है, RMF should define a policy statement on the following matters. RMF को किस किस तरीके से कहां कहां पॉलिसी स्टेटमेंट डिसाइड करना है। सबसे पहला बोलता है डिटरमाइन when the RMF, है ना, determine when to review an RMF. Sir मतलब ही आरएमएफ किसको जाके देखेगा, आरएमएफ जाके देखेगा risk management कैपेबिलिटी को, है ना। आरएमएफ जाके देखेगा risk management कैपेबिलिटी को, तो बोलता है तुम डिसाइड कर लो कि कब कब तुम्हें आरएमएफ करना है, उसका फ्रीक्वेंसी देख लो। आगे बोलता है decide who is responsible to review, कब करना है वो देख लो, कौन करेगा वो देख लो। आगे क्या बोलता है, अब देखो सिंपल है, कब करना है वो देख लो, कौन करेगा वो देख लो, स्कोप डिसाइड कर लो। और आगे क्या बोलता है, manner of circulation of results. एक बार चेक हो गया, रिव्यू हो गया, उसके बाद सर्कुलेट करना है। तो सिंपल सा प्रोसेस रहता है, कोई भी काम होता है तो चार चीजें होती है। सबसे पहला कब करना है वो देख लिया, कौन करेगा वो देख लिया, स्कोप डिसाइड हो गया, रिजल्ट देना है, किसको देना है वो सर डिसाइड कर लो। चार चीजें डिसाइड करना है, खत्म, वही बोल रहा है और क्या है ना। अब ये एक बार पढ़ लेना, क्या बोलता है, the board should assess whether the organisation, है ना, whether the organisation has required, है ना, statute or talent and a character need to provide a reliable independent assessment of firm risk governance, है ना, firm risk governance framework and internal control and not unduly influenced by the CEO and other members, है ना। तुम देखो कि तुम्हारे पास सही टैलेंट है या नहीं, जो रिलायबली इंडिपेंडेंटली उसे, क्योंकि देखो risk का जब भी बात होना है ना तो इंडिपेंडेंट पर्सन चाहिए साहब, मेरे को इंडिपेंडेंट पर्सन चाहिए। Risk management committee should be an independent, है ना। तो वही बोल रहा है कि इंडिपेंडेंट पर्सन चाहिए, सीएफओ का इन्फ्लुएंस नहीं होना चाहिए। आगे क्या बोलता है, 3.1 बोलता है entities risk assessment process with respect to financial reporting, है ना। Entities risk assessment process with respect to financial reporting मतलब क्या सर, इसमें है ना ये पांच चीजें बोली है। सबसे पहले क्या बोलता है, how entity risk assessment procedure, मैं थोड़ा जूम करता हूं एक second. How entity risk assessment procedure identify, है ना, एंटिटी risk असेसमेंट प्रोसीजर कैसे आइडेंटिफाई होती है। सबसे पहले क्या बोलता है, business risk relevant to preparation of financial statements, है ना। देखो कि बिजनेस risk कौन सा है अगर मैं कोई फाइनेंशियल स्टेटमेंट बना रहा हूं तो risk असेसमेंट प्रोसीजर मैं क्या बोल रहा हूं, एंटिटी risk असेसमेंट प्रोसीजर क्या होगी, है ना, एंटिटी risk असेसमेंट प्रोसीजर क्या होगी मैं उसके बारे में बोल रहा हूं। सबसे पहले बोलता है कि बिजनेस risk रिलेवेंट टू, उस चीज से रिगार्डिंग बिजनेस risk क्या है वो देखो। दूसरा क्या बोलता है, एस्टिमेट the significance, जो भी सिग्निफिकेंस है वो देखो। आगे क्या बोलता है, फिर देखो कि भैया लाइकलीहुड और कॉन्सिक्वेंस क्या है, लाइकलीहुड देखो क्या है। फिर क्या बोलता है, decide upon the action to be respond, अब मुझे क्या क्या एक्शंस देना है, क्या क्या एक्शन पॉइंट्स लेना है वो देखो। आगे क्या बोलता है, how entity consider the possibility of unrecorded transactions, अगर कोई अनरिकॉर्डेड ट्रांजैक्शंस है तो उससे एंटिटी किस तरीके से डील कर रही है। इन पांच चीजों का अगर मैंने ध्यान दे दिया तो तो क्या बोलता है, entity risk assessment procedures to financial reporting, है ना। तो जो भी risk असेस है फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के रिगार्डिंग जो भी risk है उसको मैं इस तरीके से डील कर पाऊंगा अगर मैंने इन पांच चीजों का ध्यान रख लिया, ठीक है। तो वही बोला गया है। अब आते हैं सर मजेदार पार्ट में, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पार्ट है जो ऑलरेडी अपन ने पॉइंट चैप्टर नंबर 2 में देख लिया था, 2.3 में हमने देखा हुआ था, फिर से मैं एक बार गो थ्रू कराता हूँ। सर risk जो है अराइज और change on the following circumstances. कुछ सर्कमस्टेंसेस पे, एक्सटर्नल फैक्टर्स पे, बाहर की चीजों पे भी चेंज होते हैं सब, है ना। इस पे क्वेश्चन एक्सपेक्टेड है या इस पे केस स्टडी एक्सपेक्ट कर रहा हूं मैं। सबसे पहला चेंज इन ऑपरेशनल, है ना, ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट। अगर कोई एनवायरनमेंट में चेंज हो गया, कोविड आ गया साहब, पूरा risk की ऐसी तैसी हो गई भाई। हर एक कंपनी जो पहले सोचती थी कि मेरे लिए ये risk नहीं है, आज वो risk बन गया है, है ना। मेरे लिए वो जो risk नहीं था वो आज risk बन गया है। जैसे कि चेंज इन ऑपरेटिंग एनवायरनमेंट, है ना, change in competitive pressure and significant, है ना, सिग्निफिकेंटली डिफरेंट risk. आगे क्या बोलता है, अगर कोई नया पर्सन आया सर वो कैसे risk हो सकता है, क्योंकि उसका व्यू अलग है, उसका देखने का तरीका अलग है, अंडरस्टैंडिंग the internal control, है ना, may have a different focus, उस वजह से भी हो सकता है, है ना। risk अराइज और चेंज, सर अराइज नहीं होगा, चेंज होगा, कम भी हो सकता है। नया पर्सन आया है, कोई मैंने अच्छे लेवल का आदमी लेके आया, मेरे जैसा आदमी किसी कंपनी में चले गया, एग्जांपल, मेरे जैसा आदमी किसी कंपनी में चले गया तो ऑफकोर्स risk कम करेगा ना साहब उस कंपनी का, है ना। आगे अब क्या बोलता है, न्यू एंड रैपिड इंफॉर्मेशन, है ना, new and revamped information system, है ना। कोई अगर इंफॉर्मेशन सिस्टम जैसे कि significant and rapid changes in information system can change the risk relating to internal control, सही बात है, है ना। अगर किसी कंपनी में रैपिड ग्रोथ करना है, है ना, फटाफट ग्रोथ करना है, तो मैंने बोला था तो जैसे जैसे तुम ग्रोथ करना जितनी स्पीड से करना चाहोगे तो उतनी स्पीड से risk भी बढ़ेगा, है ना। आगे क्या बोलता है, न्यू टेक्नोलॉजी के आने से भी तुम्हारा risk बढ़ सकता है, न्यू बिजनेस मॉडल, है ना, प्रोडक्ट्स और एक्टिविटीज के आने से भी risk बढ़ सकता है, कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग, अगर कोई भी कंपनी में रिस्ट्रक्चरिंग हुआ है, है ना, तो रिस्ट्रक्चरिंग ऑफ स्टाफ या कुछ भी चेंजेस हुआ है उस वजह से भी risk आ सकता है, है ना। एक्सपांडेड फॉरेन ऑपरेशंस की वजह से भी risk आ सकता है, क्योंकि new laws, new internal controls, वो सब चीजों में देखना पड़ेगा। और न्यू अकाउंटिंग प्रोनाउंसमेंट अगर कुछ भी आया तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे risk बढ़ सकता है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट लेवल पे risk बढ़ सकता है, ठीक है। आगे हम जाते हैं 3.2 पे। 3.2 बोलता है role of risk assessment with respect to financial reporting. Sir risk assessment, role of risk assessment with respect to financial reporting में कुछ भी नहीं बोला गया है। बोलता है कि अगर तुम्हारा risk ज्यादा, अगर डिग्री ऑफ risk ज्यादा, अगर risk ज्यादा है तो मटेरियल वीकनेस ज्यादा है। सर कोई भी चीज जहां पे risk, सॉरी, कोई भी जगह पे अगर risk ज्यादा है तो मटेरियल वीकनेस भी ज्यादा रहेगी, करेक्ट। risk ज्यादा मतलब ही मटेरियल वीकनेस ज्यादा और मतलब ही सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी ज्यादा, बस वही बोलना चाह रहा है। risk ज्यादा रहेगा तो वीकनेस भी ज्यादा रहेगी साहब, है ना। सर मेरे इधर मेरी परफ्यूम की फैक्ट्री में अगर मैंने फायर एक्सटिंग्विशर नहीं लगाया, है ना, तो risk ज्यादा है।
है ना, वीकनेस ज्यादा है, मटेरियल वीकनेस ज्यादा है, सिग्निफिकेंट डेफिशिएंसी ज्यादा है, वही बोल रहा है। Risk due to fraud is higher as compare to other risk. अगर सर फ्रॉड risk हो रहा है तो ज्यादा खतरनाक है, ज्यादा खतरनाक है अगर as compare to other risk, वही बोलना चाह रहा है। अब आते हैं 3.3 पे। 3.3 में बोलता है risk based internal audit, RBIA, RBIA, ठीक है। अब यहाँ पे ज्ञानबाजी करेगा, सबसे पहले बोलेगा इंटरनल ऑडिट का ये कार्य है, ये इंटरनल ऑडिटर का ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज है, इन दो चीजों के बारे में बोलेगा। देखते हैं सबसे पहले क्या बोलता है। Internal audit is an independent management function. आय हाय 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 सर, मैनेजमेंट फंक्शन से अलग रखो इसको। आगे क्या बोलता है, which involves a continuous and critical, है ना, critical appraisal and appraisal of the functions of the entity with view to suggest improvements thereto and added value. हाँ सर, सबसे इंपॉर्टेंट, इंटरनल ऑडिटर आया सर, उसका एक काम तो हमेशा तुम्हें ध्यान रखना है कि उसने वैल्यू ऐड करना चाहिए। अगर उसने वैल्यू ऐड नहीं किया, उसने कंपनी में वैल्यू एडिशन नहीं किया, तो इंटरनल ऑडिटर किसी काम का नहीं है। इंटरनल ऑडिटर किसी काम का नहीं है अगर उसने वैल्यू ऐड नहीं किया तो, वही बोल रहा है। Internal auditor can carry out their job in more focused manner by directing their efforts in the areas, है ना, where there is a greater risk, है ना, जहां पर risk ज्यादा रहेगा उनको काम ज्यादा ढंग से करना पड़ेगा, carry out the job in और अच्छे से मोर फोकस तरीके से काम करना पड़ेगा जहां पर risk ज्यादा है। भैया मैं क्या समझा रहा हूँ, इतना इजी इजी चीज समझा रहा हूँ, मेरे को तो शर्म आ रही है, बट ठीक है समझा देते हैं, अभी क्या बोलूं। Internal audit is a management function, thus it has a high level objective of serving a management needs through constructive recommendations in an area such as internal controls, use of a resource, compliance of laws, management information. Sir यहाँ आया उसको ध्यान देना चाहिए, वही बोल रहा है, ठीक है। आगे क्या बोलता है, तो board of directors are increasingly becoming risk aware and risk focus, है ना। risk अवेयर मतलब अवेयरनेस आ रही है, वो risk अवेयर वाला नहीं, चैप्टर 8 वाला नहीं है, risk नाइव risk अवेयर वाला नहीं। तो risk अवेयर मतलब सर मैं अवेयरनेस क्रिएट हो रही है, अब मेरे को कंपनी के बारे में सोचना है, मेरे को अवेयरनेस क्रिएट करना है risk के बारे में, है ना। अब आगे क्या बोलता है कि risk ऑडिटर, इंटरनल ऑडिटर के कुछ कार्य है, कर्म है जो उसको ध्यान में रखने चाहिए, एकदम ध्यान से रखना चाहिए। वो बोलता है, देखो सबसे पहले क्या बोलता है, 21st century internal auditor has the following vital areas of responsibilities in the field of risk management, जैसे कि review operation policies and procedures, ये तीन चीजें देखो। आगे क्या बोलता है, help ensure that the goals and objectives are met, जो भी गोल्स है ऑब्जेक्टिव्स है वो पूरे हो। आगे क्या बोलता है, अंडरस्टैंडिंग अ बिग पिक्चर, है ना, पूरे ओवरऑल लेवल पे समझो, बिजनेस को समझो, धंधे को समझो। तो आप जब तक धंधे को नहीं समझोगे ना तब तक समझ में नहीं आएगा। याद है मैंने बोला था लेक्चर नंबर 8 में ही बोला था, बिजनेस को समझाया था, है ना, जहां पे मैंने बोला था कि कोई हैकर रहेगा, है ना, टेकी रहेगा, है ना, वो सब चीजें के बारे में तुमको समझना पड़ेगा, है ना। डाइवर्स ऑपरेशन, कैसे बिजनेस काम कर रहा है वो सब समझता है। तो इंटरनल ऑडिटर को सबसे पहले बिजनेस को समझना है, फिर उसके बाद उसको ओपिनियन देना है, बताना है और इंप्रूवमेंट क्रिएट करना है, सबसे इंपॉर्टेंट।
Make recommendations to improve the है ना इकोनॉमी एंड एफिशिएंसी, है ना, तो रिकमेंडेशन दो, बताओ कि भैया कैसे होगा क्या होगा, वो चीजों के बारे में बताओ। आगे क्या बोलता है, internal audit report is on management of a significant risk of the organization and assurance that the risk may be managed within the acceptable limit laid by the board of directors. Yes, risk जो भी है तुमको देखना है, आइडेंटिफाई करना है और बताना है कि भैया ये जो risk है ना within acceptable limit of the board of directors है कि नहीं, within acceptable limit of the board of directors है कि नहीं, वो बताना है। अब आता है सर ये ऑडिट रिगार्डिंग है, है ना, तो ये चैप्टर जो है ना तुमको जो चैप्टर नंबर अभी अपन पढ़ रहे हैं corporate governance का, है ना, corporate governance का जो भी चैप्टर पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 7, जिसमें तुमको लग रहा होगा सर ये तो ऑडिट और लॉ की भाषा ही बोल रहा है भैया, वही बोल रहा है और कुछ नहीं है, है ना। ऑडिट risk के बारे में और सैंपलिंग के बारे में बोला है सर, ये तो मेरा ऑडिट मतलब मेरा फेवरेट सब्जेक्ट ऑडिट भी, वो बात अलग है 40 मार्क है बट ठीक है, मजा आता है ऑडिट पढ़ने में। तो ऑडिट risk मतलब क्या? ऑडिट risk मतलब ही ऑडिटर ओपिनियन, ऑडिटर का ओपिनियन गलत होने का डर। ऑडिट risk मतलब ऑडिटर का ओपिनियन होने का डर, गलत होने का डर। अब ऑडिट risk जो है, है ना, aspects of audit risk in respect of sampling जो है, तो वो बोलता है कि जो सैंपलिंग risk के बारे में बोला गया कि यहाँ पे जो भी सैंपल्स है, है ना, तो एक रहता है सैंपलिंग risk. सैंपलिंग risk मतलब क्या कि ऑडिटर ने अपना जजमेंट बना लिया बेस्ड ऑन सैंपल्स, ऑडिटर ने अपना जजमेंट बना लिया बेस्ड ऑन सैंपल्स, ठीक है। अब वो samples are not enough to give a opinion on the financial statement, उसे कहा गया है सैंपलिंग risk, है ना। तो ऑडिटर ने जो अपना ओपिनियन बना दिया बेस्ड ऑन the sample, जो सैंपल्स गलत थे उसके बेसिस पे ओपिनियन बना दिया, उसे कहा जाता है सैंपलिंग risk, है ना, कि samples are ineffective to जज on the entire financial statements of the company, ठीक है। तो वो सैंपलिंग risk के बारे में बोला गया है। ऑडिट risk मतलब क्या, ऑडिटर ओपिनियन में गो रॉन्ग, इसे मैं इनडायरेक्टली कहता हूं ऑडिट risk है। अब देखो क्या बोलता है, aspect of audit risk, sampling risk हो सकता है, नॉन सैंपलिंग risk हो सकता है, है ना। अब देखो सैंपलिंग risk वही बोलता है कि sampling risk arise on the possibility that test of internal control TOC, जो हम कंट्रोल चेक करते हैं किसी भी कंपनी में जाके, और substantive test is restricted to the sample and auditor conclusions may be different from the conclusion he would have reached. अगर मैं पूरे सैंपल चेक करता तो मेरा कंक्लूजन अलग रहता साहब। जब मैंने सैंपल्स बेसिस पे मान लो 100 का पॉपुलेशन है, 100 में मैंने 5 सैंपल चेक किया, 5 के बेसिस पे मैंने बोला कि financial statement are free from material misstatement, है ना, तो 5 के बेसिस पे मैंने बोल दिया, बट अगर मैं 100 के 100 चेक करता तो 100 के 100 चेक करने के बेसिस पे मैं बोलता कि भैया financial statement are not free from material misstatement, ठीक है। तो ये सैंपलिंग risk है। For sample of a specific design, sampling risk varies inversely with the sample size. Yes, देखो तो मैं वही बोल रहा हूँ, sample size inversely proportional to the sampling risk. Sir मतलब क्या, अगर मैंने सैंपल साइज कम लिया, कम लिया तो सैंपलिंग risk ज्यादा रहेगा कम रहेगा? सर ज्यादा रहेगा साहब। सैंपल साइज कम, सैंपलिंग risk ज्यादा, सैंपल साइज कम सैंपल risk ज्यादा, और सैंपल risk ज्यादा मतलब ही सैंपल साइज कम, एक ही चीज बोलता हूँ, ठीक है, समझ जाओ। आगे नॉन सैंपलिंग risk इंक्लूड्स, अब नॉन सैंपलिंग risk में क्या आता है सबसे, जैसे कि बोलता है non sampling risk include the possibility of selecting audit procedure, है ना, ये ऑडिट प्रोसीजर नहीं करना था, मैंने जजमेंट के बेसिस पे लिया, रैंडम सेलेक्ट किया, सैंपल्स रैंडमली सिलेक्ट किया, बट मुझे ऑड इवन पे सिलेक्ट करना था, वो सब मैं जो जजमेंट बनाया उसके बेसिस पे, है ना। आगे क्या बोलता है, non sampling risk arise, non sampling risk क्यों अराइज होता है, अराइज अराइज अराइज, है ना। Risk also arises because of the auditor may fail to recognize misstatement included in the documents that he arise, है ना, document that he examine, sorry, हाँ, तो वही बोल रहा है जो डॉक्यूमेंट एग्जामिन किया है उसके बेसिस पे मैंने गलत ओपिनियन दे दिया, नॉन सैंपलिंग सैंपल के बेसिस पे नहीं, अदर देन सैंपल्स कुछ जजमेंट्स है, कुछ वो सब चीजें वो गलत ले लिया, उसके बेसिस पे नॉन सैंपलिंग risk आता है। अब आते हैं sir risk management disclosure in India. आय हाय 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 हाय, ये अब देखेंगे हम रियल लाइफ केस स्टडी से साहब। अब रियल लाइफ दिखाओ सर, बोर हो गया ये भैया, क्या क्या बता रहे हो आप, ठीक है। उसके पहले एक ये गाइडलाइन मिली है मुझे, ये गाइडलाइन है अपनी बेसिल की, है ना, बेसिल की एक गाइडलाइन दी गई है साउंड ऑपरेशनल risk के बारे में, है ना। बेसिल की कुछ गाइडलाइन है ऑपरेशनल risk के बारे में, इसको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। प्रिंट आउट लेके चले जाना भाई, प्रिंट आउट लेने का क्या है, 27 पेज का है, बोथ साइड लेगा कितना, 13 पे 14 पेज आ जाएगा, है ना। तो एक बार एग्जाम में आया कुछ ना कुछ इसके रिगार्डिंग, बेसिल के रिगार्डिंग कुछ आया, हेडिंग देख लेना, इसके रिगार्डिंग कुछ भी दिखा कॉपी पेस्ट कर लेना, और क्या, प्रिंट आउट लेने में क्या है यार, है ना, प्रिंट आउट लेके जाने में कुछ नहीं है, है ना। रोल ऑफ सुपरवाइजर्स, फिर क्या है principle of management of operational risk क्या क्या होता है, है ना, ये लास्ट चैप्टर में शायद डालने का रह गया था इसलिए, है ना, गवर्नेंस और ये सब के बारे में एक बार देख लेना, ठीक है। अब आता है मैं इधर, अब आते हैं sir real life case study में मजेदार। जस्ट डायल का मैंने क्या किया है, जस्ट डायल के जो जो इंपॉर्टेंट या risk management के बारे में जो जो बोला गया है ना, उसके बेसिस पे मैंने एक रिपोर्ट निकाली। ये इसकी एनुअल रिपोर्ट है साहब, है ना, जस्ट डायल की एनुअल रिपोर्ट है। ब्लू कलर नहीं लेते हैं, ब्लू तो इधर ही है, येलो ले लेते हैं। जस्ट डायल की एनुअल रिपोर्ट है। तो देखो कोई भी कंपनी का रियल लाइफ केस स्टडी कैसे बिल्ड करेगी, तुमको एग्जाम में आ सकता है, ये क्वेश्चन एक्सपेक्ट भी करता हूं मैं। बोलेगा कंपनी का टाइप ऑफ risk लिखो, उसके बारे में डेफिनेशन लिखो और उसके मिटिगेटिंग मेजर्स लिखो। ये लेवल का पेपर आना चाहिए और आएगा, आगे आएगा, है ना। तो सबसे पहले बोलेगा कि भैया टेक्नोलॉजी risk है। टेक्नोलॉजी risk क्यों आता है, वो बोलेगा inability to keep a pace with the dynamic changing in technology, उसकी वजह से टेक्नोलॉजी risk आता है, ठीक है भैया। अब मैं जस्ट डायल टेक्नोलॉजी risk को मिटिगेट करने के लिए क्या करता है, है ना, formed an expert technology team to ensure a timely, है ना, upgradation of a technology and infrastructure, ये उसका मिटिगेशन मेजर्स है, करेक्ट। तो ये पढ़ो, ये पढ़ो। जस्ट डायल का तो बिजनेस पता ही है ना सबको, है ना, 88888888 नंबर है उसका, है ना, वही। तो एक बार ये पढ़ो तो इससे तुम्हारा क्या होगा, चैप्टर नंबर 1 में क्लियरिटी आएगा, अभी वाला चैप्टर 2 में भी क्लियरिटी आएगा, अभी अपन चैप्टर नंबर कौन सा पढ़ रहे हैं, चैप्टर नंबर 7 में क्लियरिटी आ जाएगा। ये 3 चैप्टर में तुमको हेल्प आउट हो जाएगा कि भैया कैसे आंसर लिखना अगर ये क्वेश्चन में आया, what are the legal compliance, क्योंकि सर ये यही बोल रहा है risk management disclosure in India, Companies Act 2013, LODR, SEBI guidelines, LODR guidelines, यही बोलती है कि है ना risk management क्या क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए, उसके बारे में दिया है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ पढ़ो, है ना। बिजनेस कंसंट्रेशन risk, और जहां जहां मैंने काट दिया है वो नहीं पढ़ना है, खत्म। अब देखो इंटरनल ऑडिट और कंट्रोल क्यों जरूरी है, है ना, उसके बारे में दिया है, ज्यादा बड़ी नहीं है, सिर्फ 5 पेज की है, इसमें से भी 1-2 पेज तो मैंने काट दिए हैं, है ना। फिर बोले देखो risk management कमेटी कैसी है, है ना, risk management कमेटी में चेयरमैन रहेगा, इसका तुम अब लीगल गाइडलाइन से देख लो कि तुम्हारे जो कंपनी एक्ट में रिक्वायरमेंट है, है ना, कि इतने तुम्हारे मेंबर होने चाहिए, है ना। सीएसआर के बारे में दिया है, सीएसआर का क्या क्या कमेटी है। फिर कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में दिया है, your company is fully committed to follow good corporate governance maintenance practices, भैया रियल लाइफ के स्टडी है ना, कॉर्पोरेट गवर्नेंस के बारे में, विजिल मैकेनिज्म लॉ में पढ़े होगे, विसल ब्लोअर पॉलिसी, करेक्ट। फिर क्या बोलता है स्टेटमेंट और risk management policy, sir risk management के लिए क्या कर रही है वो देखो। फिर क्या बोलता है ऑडिट कमेटी, ऑडिट कमेटी के बारे में पढ़ो, क्योंकि देखो आ रहा है घड़ी घड़ी आ रहा है, what are the role of responsibility of risk committee, audit committee, है ना। फिर इधर देखो हमने पढ़ेगा यहाँ पे उसने कुछ बोला है कि कंपनी risk management सिस्टम को कंटिन्यूअसली इवॉल्व कर रही है, वो पढ़ा है। फिर उसके बाद हमने देखा कि risk assessment and management committee, risk committee है, तो risk कमेटी में कितने मेंबर्स बैठे हुए हैं। फिर risk committee, risk assessment and management committee क्या क्या कार्यक्रम कर रही है, कैसे कैसे काम करती है, कैसे होता है, है ना। फिर क्या बोलता है रिसीवर risk रजिस्टर, आय हाय हाय, अब ये पढ़ोगे ना सर तो पूरी चीजें रिलेट होगी, अब तुमको आएगा कॉन्फिडेंस, तुमको आएगा कॉन्फिडेंस ये पढ़ोगे। अब मेरे को तो समझ में आता है, मैं risk रिपोर्ट पढ़ना सीख गया हूँ साहब। अब कोई एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, है ना, अब मैं क्या करूंगा, 6 से 7 इंडस्ट्री का, 6 से 7 इंडस्ट्री का risk रिपोर्ट डाल दूंगा, है ना, आखिरी लेक्चर में risk रिपोर्ट डाल दूंगा, है ना। तो अलग अलग इंडस्ट्री का डाल दूंगा, है ना, जैसे कि कोई टेलीकॉम का डाल दिया, कोई मैंने सीमेंट इंडस्ट्री का डाल दिया, कोई स्टील का डाल दिया। अब मेरे को स्टील इंडस्ट्री का कोई क्वेश्चन आया, अगर मेरे को आउट ऑफ the syllabus आया क्वेश्चन तो यहाँ पे जाऊंगा, इससे मेरा पढ़ा हुआ है, मुझे पता है भैया, बस एक बार पढ़ना है यार, और हाईलाइट कर लेना जो जो इंपॉर्टेंट लग रहा है, बात खत्म, है ना। अब देखो risk रजिस्टर, अब क्या review the risk register at least quarterly, भैया हम रिव्यू करते हैं, अब तुमको आइडिया आएगा कि रियल लाइफ में होता क्या है, है ना। आगे क्या बोलता है, वही सब बोला गया है। फिर आता है देखो risk management कमेटी कौन कौन से रेगुलेशंस के अंदर है, है ना। फिर क्या बोलता है, हमने क्या क्या किया है, क्या कंप्लायंस हुआ है कि नहीं, वो सब चीजों के बारे में बोला गया है। तो ये रियल लाइफ केस स्टडी है, रियल लाइफ डिस्क्लोजर है, डायरेक्टर रिपोर्ट में डिस्क्लोजर है, कैसे हमारा होता है, काफी इंपॉर्टेंट है। This is the most important and this is what I am expecting in the exam. इस टाइप के क्वेश्चंस आएगा, इसीलिए मैं 5 से 6 के स्टडीज, 5 से 6 बोलता हूँ, 6 से ज्यादा ही डाल दूंगा, 6 7 8 डाल दूंगा जितनी भी मिलेगी, है ना। तो अलग अलग सेक्टर का मैं डाल दूंगा, भैया बैंकिंग का किस तरीके से risk रिपोर्ट बन रही है, तुम्हारा टेलीकॉम का कैसे बन रहा है, सीमेंट इंडस्ट्री का कैसे बन रहा है, है ना, कोई प्लास्टिक इंडस्ट्री में तो उसका कैसा बन रहा है, हर एक इसका अलग अलग इसका डाल दूंगा, जितने मिलेंगे उतने डाल दूंगा, ठीक है। तो ये एक बार पढ़ लो, है ना, सिर्फ पढ़ना है, अरे भाई 10 मिनट में नहीं लगेगी, पढ़ लो। और ये पढ़ो भाई, क्योंकि इससे ही I am expecting the question in exams next time, ठीक है। तो ये वाली तो पढ़ लेना, ठीक है। अब देखो क्या बोलता है, इंडियन सिनेरियो में इंडियन कंपनीज को क्या क्या है, इंडियन सिनेरियोज में इंडियन कंपनी को क्या क्या करना है, है ना। देखो क्या बोलता है, तो वही बोलता है the annual report of the board of director must include, must include, must include a statement indicating the development and implementation of a risk management policy of the company. Sir बताओ कि risk management पॉलिसी का क्या हुआ है, इंप्लीमेंटेशन कैसा हुआ है, डेवलपमेंट कैसा हुआ है, वो सब बताओ हमको, है ना। तो वो सब चीजों के बारे में बोला गया है। आगे, है ना, आगे क्या बोलता है फिर provisions of a SEBI LODR guidelines के बारे में बोला गया है कि सेबी एलओडीआर गाइडलाइंस में क्या क्या है, है ना, क्या क्या फॉलो करना पड़ेगा, है ना, क्या क्या तुम्हें बताना पड़ेगा। Board of director shall constitute a risk management committee. फिर बोलता है it is a responsibility for framing and implementing and monitoring the risk management plan for the listed entity, है ना। तो ये वही बोल रहा है कि सेबी एलओडीआर गाइडलाइंस में डायरेक्टर्स का क्या क्या जिम्मेदारी है, डायरेक्टर्स का क्या क्या जिम्मेदारी है, देखिए कि अप्रोप्रिएट सिस्टम है कि नहीं प्लेस में, risk management कम्युनिटी सही काम कर रही है कि नहीं, है ना। Not result of over optimization which lead to a significant risk has not been recognized, significant risk है वो आइडेंटिफाई नहीं कर पाए, वैसा ना हो पाए, देखो कि सिग्निफिकेंट risk आइडेंटिफाई हुआ है कि नहीं। Board of director shall have an ability to step back to assist effective management by challenging the assumptions, है ना। अब देखो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को वही बोले कि अजम्पशन कैसे आया, ये क्या है, वही पूरा ज्ञानबाजी, आरआर लिखा हुआ है ना, ज्ञानबाजी है, ठीक है। आगे क्या बोलता है, आगे बोलता है under disclosures of annual report applicable to all listed entities except banks, है ना। बैंक्स के अलावा ये सब तुम्हें डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। इंडस्ट्री डेवलपमेंट, तो वो रियल लाइफ रिपोर्ट जो पढ़ोगे ना, रियल लाइफ रिपोर्ट जो पढ़ोगे ना, तो उससे तुमको समझ में आएगा साहब, है ना, कि ये सब पूरे डिस्क्लोजर्स मुझे देने हैं, ठीक है। आगे क्या बोलता है, general information to share holders दो, क्या इंफॉर्मेशन दो कि the headed the information regarded to the community and price risk, foreign exchange hedging, और ये पढ़ोगे ना तो उसमें समझ में आ जाएगा, वो रिपोर्ट में सब दिया गया है कि इस तरीके से कैसे कैसे हमें रिपोर्ट करना है। और बोलता है risk management डिस्क्लोजर्स। अब इंडिया का दे के इनको सेटिस्फेक्शन नहीं हुआ, अब बोलते हैं भैया तुम फॉरेन का भी पढ़ लो। मैं बोला ठीक है भाई बता दो। अब देखो इधर यूएस का कंप्लायंस होना चाहिए एसईसी के हिसाब से, सिक्योरिटीज एक्सचेंज कमेटी के हिसाब से, यूरोप का होना चाहिए, है ना, ईयू अकाउंट्स मॉडरेशन, ये सब के हिसाब से। अरे वही पूरा ज्ञानबाजी है, है ना। जर्मनी का होना चाहिए इसके हिसाब से। इसलिए देखो जहां पे जर्मनी है, मैंने अब देखो जर्मनी का एग्जाम में कुछ पूछा तो यहाँ पे तुम जर्मनी फट से ढूंढ लोगे, इसलिए मैंने उसको ग्रीन से हाईलाइट किया है, ठीक है। एक बार ये पढ़ लेना है यार, मतलब वही है यार, कुछ ऐसा खास नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। अब मैं इधर आता हूँ जो इंपॉर्टेंट है थोड़ा। एक होता है इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग। साहब इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग का मतलब होता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन को एक ऐसा रिपोर्ट दे दो या शेयर होल्डर को तुम एक ऐसा रिपोर्ट दे दो जिसमें पूरी चीज लिखी। सर मतलब समझ में नहीं आया। ये एक तो देखो कितने लीगल कंप्लायंसेस के चक्कर में अब तुम शेयर होल्डर को इतने सारे रिपोर्ट देते हो, उसको कुछ समझ में नहीं आता। तुम एक तो स्टैट्यूटरी रिपोर्ट देते हो, कॉस्ट ऑडिट रिपोर्ट देते हो, इंटरनल ऑडिट रिपोर्ट देते हो, और फलाना ढिकाना कितने सारे रिपोर्ट होते हैं। फिर तुम्हारा अपना इनकम टैक्स रिपोर्ट देते हो, फिर तुम जीएसटी रिपोर्ट देते हो, जीएसटी रिटर्न देते हो। अरे भैया क्या क्या देना है नहीं समझ में आता यार, मैं शेयर होल्डर हूँ, मेरे को एक रिपोर्ट देके समझाओ ना यार। इसीलिए कॉन्सेप्ट आया है इंटीग्रेटेड रिपोर्ट। एसीसीए में काफी चीजें इंटीग्रेटेड, जो अगर तुमको फ्यूचर में आगे एसीसीए करना होगा तो एसीसीए में इंटीग्रेटेड रिपोर्ट का काफी अच्छे से दिया गया है। सर इंटीग्रेटेड रिपोर्ट मतलब क्या? एक ऐसी रिपोर्ट मुझे दे दो, एक ऐसी रिपोर्ट मुझे दे दो जहां पे कंसाइज पूरा एक जगह पे लिखा हो कि भैया ऐसे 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 हुआ है कंपनी में, ये चीजें हुई है, ये कंपनी के शॉर्ट टर्म प्लान था, मिड टर्म प्लान था, लॉन्ग टर्म प्लान था, ये चीजें कंपनी ने अचीव किया है, ये कंपनी ने नहीं किया है, ये कंपनी का परफॉर्मेंस अच्छा था, बुरा था, उस चीज के बारे में बोला गया है ना। तो देखो क्या बोलता है, है ना, वही बोला गया इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग के बारे में आ गया है, है ना। एक सेकंड, हाँ देखो क्या बोलता है, integrated reporting framework integrated reporting framework IRF is align capital allocation and corporate behaviour to wider goals of financial stability and sustainable development through a cycle of integrated reporting and है ना। तो वही बोल रहा है सस्टेनेबल, है ना, allocation of corporate behaviour to a wider goal, wider goal, wider goal of financial stability and sustainable development through a cycle of integrated reporting and thinking. अब integrated reporting way of thinking is a, है ना, क्या बोलता है, coherent corporative reporting system fulfilling the need of a single report that provide a fuller picture to an organization. वही बोल रहा है एक सिंगल रिपोर्ट दो ताकि पूरे ऑर्गेनाइजेशन का एक पूरा पिक्चर मिल पाए। आगे देखो क्या बोलता है, अब बोलता है कि risk and opportunity reporting ROR is a key component of integrated reporting framework. ROR जो है वो एक की कंपोनेंट है इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क का, ठीक है। अब क्या बोलता है, the detail ROR is a part of integrated reporting framework. तो जब मैं इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग फ्रेमवर्क देख रहा हूँ या बना रहा हूँ या ROR बना रहा हूँ तो कौन कौन सी चीजों को ध्यान में रखना है, वही बोल रहा है। जैसे कि risk की अपॉर्चुनिटीज क्या है वो बताओ। फिर क्या बोलता है, organisation assessment of likelihood and risk and opportunities, likelihood क्या है, risk क्या है, अपॉर्चुनिटीज क्या है वो बताओ, है ना। Steps taken to mitigate और मैनेज risk, है ना, जो भी है स्टेप्स लिए गए हैं मिटिगेट करने के लिए, मैनेज करने के लिए, वो बताओ। आगे क्या बोलता है, key risk implementation ability to create value of a short term, long term and medium, है ना। तो बताओ कि शॉर्ट टर्म क्या था, लॉन्ग टर्म क्या था और मीडियम टर्म क्या प्लान था, भाई हाँ, है ना, ये तीनों चीजें बताओ। आगे क्या बोलता है, ये हो गया तुम्हारा इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग IRF, ठीक है। आगे क्या बोलता है, risk management disclosures. Risk management disclosures एक ग्लोबल स्टेट की स्टडी दी गई है, है ना। अब इसमें क्या बोलता है, इसमें एक सिनेरियो दिया गया है ग्लोबल, है ना, ऑपरेटिंग एक रिटेल सेक्टर का एक सिनेरियो दिया गया है, है ना, एक रिटेल सेक्टर का सिनेरियो दिया गया है जहां पे उसने तीन केसेस को डिसाइड किया है, एक कॉम्पिटिटिव प्रेशर, दूसरा डेटा और सिक्योरिटी ब्रीच, और एक ब्रेक्सिट के बारे में बोला गया है।
तीन चीजों के बारे में बोला गया, ठीक है। अब उससे उन्होंने बताया कि भैया ये चीजें रही तो कौन कौन से risk हो सकती है और उसके बारे में बताया गया है, ठीक है। तो फुल टू ज्ञानबाजी है, बट इसमें एमसीक्यू एक्सपेक्टेड हो सकता है कि अगर कंपनी में कॉम्पिटिटिव प्रेशर रहा तो what are the principal risk associated with the competitive pressure, ये पॉइंट्स हो सकते हैं इसमें से, है ना। और उसके बारे में डिस्क्रिप्शन दिया गया है कि क्या क्या हुआ है, कैसे कैसे हुआ है, पढ़ लेना एक बार, ठीक है। और पॉइंट नंबर 4.4 पे बोला गया है risk and opportunity disclosure in India. एक इधर एग्जांपल दिया गया है तुम्हें स्टील इंडस्ट्री का, स्टील सेक्टर का दिया गया एग्जांपल, जहां पे बोलता है कि risk एंड अपॉर्चुनिटीज के बारे में अगर डिस्क्लोजर देना रहे एनुअल रिपोर्ट में तो कैसे होता है। तो सबसे पहले risk के बारे में बताओ, मैक्रो फैक्टर्स के बारे में बताओ। इस पे एमसीक्यू आया हुआ है, I think इस पे आया हुआ है एमसीक्यू, है ना, इस पे आया हुआ है एमसीक्यू, है ना। फाइनेंशियल के बारे में बताओ, रेगुलेटरी के बारे में बताओ, क्लाइमेट चेंज के बारे में बताओ, ऑपरेशनल के बारे में बताओ, मार्केट रिलेटेड के बारे में एक बार पढ़ लेना, समझ में आ जाएगा, है ना। पीपल के बारे में बताओ, अपॉर्चुनिटी के बारे में बताओ, और ये सब तुम्हें ज्ञान बताओ, ठीक है। तो I think यहाँ पे हमारा चैप्टर नंबर 7 खत्म होता है, corporate governance, ठीक है। थोड़ा सा बोरिंग था, मैं भी मानता हूँ, बट मैंने इसको काफी इंटरेस्टिंग और ये बनाने की कोशिश की है, बट ठीक है, अभी मैं ओवरव्यू दे देता हूँ, समरी दे देता हूँ। Chapter number 7 associated with the risk associated with the corporate governance. Sir मेरे कॉर्पोरेट गवर्नेंस में कौन कौन सा risk है, मेरे कॉर्पोरेट गवर्नेंस में कौन कौन सा risk है? सर कॉर्पोरेट गवर्नेंस मतलब क्या कि कंपनी के अंदर एक ऐसी सेट ऑफ पॉलिसीज या प्रोसीजर्स ला लो ताकि हमें पता रहे कि ये पॉलिसीज है, ये चीजें फुलफिल हो रही है, ये सही तरीके से जा रहा है, ईमानदारी है सर, हर एक जगह ईमानदारी है, एथिक्स प्रिंसिपल्स फॉलो हो रहे हैं कंपनी का। सर अगर कॉर्पोरेट गवर्नेंस फॉलो नहीं हो रहा है तो हमारी कंपनी में गवर्नेंस risk है, और गवर्नेंस risk अराइज होता है सर काफी फैक्टर्स की वजह से। उसका हमने रीजन देखा, जो हमने बोला कि ये सब रीजन हो सकता है अगर तुमने रिलेटेड पार्टी डिस्क्लोजर नहीं है, काम अच्छे से डिवाइडेड नहीं है, वो सब चीजों के बारे में हमने डील किया। फिर हमने बोला कि भैया कुछ ऐसे 5 प्रिंसिपल्स है जिस वजह से अगर ये रहे तो मैं बोलूंगा सर कॉर्पोरेट गवर्नेंस कंपनी का स्ट्रॉन्ग है। मतलब सबसे पहले बोला कि build a strong qualified board of director होना चाहिए, रूल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज डिसाइड होना चाहिए, इंटीग्रिटी और एथिकल पे तुम डीलिंग पे बात करो। फिर क्या बोलता है, इवेलुएट करो परफॉर्मेंस, और क्या बोलता है, engage in effective risk management पे तुम रहो। वो सब चीजों के बारे में हमने देखा कि अगर ये सब है तो कॉर्पोरेट गवर्नेंस रहेगा। फिर हमने बोला कि साउंड कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क या रिकमेंडेड जो की गई है फिजिबिलिटी स्टडी के द्वारा, जिसमें हमने बोला बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का क्या क्या ध्यान रखना है, risk कमेटी को क्या क्या देखना है, ऑडिट कमेटी को क्या क्या देखना है, और सीआरओ को क्या क्या देखना है। इस पे एमसीक्यू एक्सपेक्टेड हो सकता है, वही मैंने बताया। फिर मैं बोला कि risk management framework, RAF, RAS, RAF, RAS, risk limit, RAF, RAS, risk limit. Sir इसको तो बहुत सही तरीके से आपने समझाया, जिसमें आपने एक चार्ट दिखाया था, जिसमें आपने बोला था कि है ना कि risk एपेटाइट मतलब कि कौन risk ले रहा है, risk लिमिट मतलब सर मेरी कितना मुझे risk लिमिट है उसके बेसिस पे, किसके बेसिस पे डिसाइड होगा, risk एपेटाइट स्टेटमेंट के RAS के बेसिस पे डिसाइड होगा। मतलब आप क्वांटिफाई करो सर अमाउंट को, और वो क्वांटिफिकेशन जो बेस्ड होगा वो तुम्हारा risk लिमिट के अंदर ही होना चाहिए, है ना। इसका मैंने पूरा अच्छे से एग्जांपल दिया था, समझाया था कि risk एपेटाइट कैसे होगा और ये risk एपेटाइट वगैरह मैंने तुमको बता दिया। फिर मैंने बताया कि जो risk management फ्रेमवर्क है उसके अंदर क्या क्या गाइडलाइंस है, क्या क्या चीजें कवर्ड है, है ना, वो सब चीजें कवर्ड है, क्या क्या प्रिंसिपल कवर्ड है। फिर बोलता है independent assessment of risk governance framework. अगर independent assessment of risk governance framework जहां पे हम बात करते हैं risk management framework जो कहा जाता है पप्पा, है ना, मैंने बोला था बाप, है ना, जो बाप है पप्पा है वो है risk management framework, है ना। उसके बारे में मैंने बोला कि चार चीजें तुमको ध्यान में रखनी है। सबसे पहले वो तुम डिसाइड करो कि कौन सी फ्रिक्वेंसी में होगा, है ना, फिर कौन करेगा, है ना, फिर स्कोप क्या है और सर्कुलेट कैसे होगा, वो सब चीजों के बारे में हमने डील किया। फिर मैंने बोला कि एंटिटी risk असेसमेंट, है ना, entity risk assessment process with respect to the financial reporting, कोई भी फाइनेंशियल रिपोर्टिंग होगा या risk असेसमेंट प्रोसेस होगा तो उसके क्या स्टेप्स रहेगी, 5 स्टेप्स मैंने समझाई थी। फिर मैं बोला कि risk arise on account of the following circumstances, इन इन चीजों की वजह से तुम्हारा risk चेंज हो सकता है या अराइज हो सकता है, चेंज हो सकता है या अराइज हो सकता है, उस चीजों के बारे में मैंने बताया। फिर मैंने बताया role of risk assessment with respect to the financial reporting, है ना, रोल ऑफ risk असेसमेंट, कौन कौन सा risk असेसमेंट का रोल रहेगा, है ना, फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की वजह से। मैंने बोला कि डिग्री ऑफ risk अगर ज्यादा है मतलब ही मटेरियल वीकनेस ज्यादा है, और अगर फ्रॉड की वजह से risk हो रहा है तो ज्यादा दिक्कत है। फिर हमने बात किया risk based on internal audit, मतलब ही हमने इंटरनल ऑडिटर के बारे में बात किया कि इंटरनल ऑडिटर आ रहा है तो कुछ तो कार्यक्रम करेगा, कुछ ना कुछ पुण्य करके जा भैया, इंटरनल ऑडिटर तू आ रहा है तो। फिर हमने देखा कि इंटरनल ऑडिटर के क्या क्या काम है, है ना, इंटरनल ऑडिटर को क्या क्या काम है वो हमने देखा। फिर हमने बात किया audit and audit risk and audit sampling. Audit risk मतलब ऑडिटर का risk, ऑडिटर का ओपिनियन गलत हो गया, ऑडिटर का ओपिनियन गलत हो गया, है ना। और ऑडिट सैंपलिंग risk में हमने देखा सैंपलिंग सैंपलिंग सैंपल के बेसिस पर ऑडिटर जो जजमेंट बना रहा है और गलत सैंपल के बेसिस पे जजमेंट बना लिया, सैंपलिंग risk हो गया, है ना। अब इसमें तुम्हारा I think audit में दो रह सकता है सैंपलिंग risk, I think मुझे याद नहीं है, स्ट्रेटिफाइड और कुछ तो भी क्या तो भी था सैंपलिंग, याद नहीं यार मेरे को, हाँ, तो उसमें और डिटेल में होगा ऑडिट में, तो वो देख लेना। फिर क्या बोलते हैं risk management disclosures in India. Sir India में कैसे डिस्क्लोजर होगा, मैंने इस पे रियल लाइफ तुमको बताया था भैया कैसे डिस्क्लोजर है, जिसमें मैंने तुमको ये केस स्टडी दिखाया, जिस डायल का तुमको पढ़ने बोला भैया ये पढ़ के जाना, प्रिंट आउट लेके जाना, इज्जत से बस्ती में मत जाओ, है ना। मैं बता दूंगा ये बुक नंबर 3 में आएगा, है ना, बुक नंबर 3 में आएगा अदर ज्ञानबाजी, है ना। बुक नंबर 1 रहेगी तुम्हारी RM की, बुक नंबर 2 रहेगा तुम्हारा पास्ट एग्जाम पेपर्स, और बुक नंबर 3 ये सब ज्ञानबाजी, है ना, बुक नंबर 3 आएगी ये सब ज्ञानबाजी। तो आ जाता है इसमें, है ना। तो अभी से जो बुक बना रहा हूँ उसके लिए मैंने बता दिया, ठीक है। अब आगे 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 हमने बताया कि क्या क्या डिस्क्लोजर होगा, ग्लोबल लेवल पे भी डिस्क्लोजर होगा। फिर मैंने तुमको एक बढ़िया सी चीज बताया था इंटीग्रेटेड रिपोर्टिंग, जो बोलता है क्या इंटीग्रेटेड, सर हमें एक रिपोर्ट दे दो जहां पे पूरा हमें एक नॉलेज मिल पाए, जहां पे पूरा इन्फॉर्मेशन मिल पाए कि कंपनी में क्या चल रहा है, कैसा हो रहा है, क्या हो रहा है, वो देखा। फिर हमने ग्लोबल केस स्टडी देखा जहां पे उन्होंने 3 केसेस के बारे में बताया, competitive pressure, data security breach और ब्रेक्सिट के बारे में बोला है। फिर हमने देखा कि इंडिया का example based on steel industry, जहां पे हम risk एंड अपॉर्चुनिटी का क्या क्या डिस्क्लोजर देंगे उसके बारे में बताया है, तो क्या क्या डिस्क्लोजर होगा, कैसे होगा। फिर मैंने ये तुमको पढ़ने बोला था, है ना, description and evaluation of framework for a, है ना, board level consideration of risk तुमको पढ़ने बोला। और लास्ट में मैंने आया था OECD के कुछ गाइडलाइंस है, OECD ने कुछ ज्ञानबाजी किया है, प्रिंसिपल दिया है, 6 प्रिंसिपल दिया है। सबसे पहला बोलता है ensuring the basis of effective corporate governance framework, है ना। जो भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस बना रहे हो तो 3 चीजों का ध्यान में रखो, मैक्रो फैक्टर्स, मार्केट सिचुएशंस और लिटिगेशंस के बारे में ध्यान रखो। फिर शेयर होल्डर्स के राइट्स एंड रिस्पांसिबिलिटीज के बारे में ध्यान रखो। फिर बोलता है इंस्टीट्यूशन, है ना, इंस्टीट्यूशन, है ना, स्टॉक stock markets and other intermediaries के ध्यान रखो, कुछ स्टेक होल्डर्स के रोल्स है वो तुम्हें ध्यान में रखना पड़ेगा, तो कुछ डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स है वो चीजों का ध्यान में रखना पड़ेगा, और कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज ऑफ the board है उस चीज के बारे में तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। I hope तुमको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। Thanks for watching. और एक और चीज, लेक्चर नंबर 9 मजेदार रहेगा, कुछ तो सरप्राइज आ रहा है लेक्चर नंबर 9 के लिए। इज्जत से पढ़ लो अभी तक के जितने लेक्चर हुए भैया, क्योंकि अगले लेक्चर में तुम नहीं पढ़ोगे तो लेक्चर ही नहीं देख पाओगे। सर ऐसा कैसे? भाई ऐसा ही है भाई, अगले लेक्चर में अभी आ जाएगा एक शॉर्ट वीडियो, उस पर कल डाल दूंगा उस पर, है ना, ठीक है। ऑल the best, अच्छे से पढ़ो भाई, इज्जत से पढ़ो, ठीक है, एकदम बढ़िया। और टेलीग्राम में केस स्टडीज और एमसीक्यूज डालता हूँ, सॉल्व करो, ठीक है। ऑल the best, पढ़ाई कर लो।